Biodiversity के फोर्थ लेक्चर की हम लोग शुरुआत करेंगे इको सेंसिटिव जोन से। मैंने ये आपके लिए एक इमेज बनाई है, इसको आप ध्यान से देखिए। मान लीजिए कि ये एरिया जो है ग्रीन वाला जो आप एक फॉरेस्ट जैसा एरिया देख रहे हैं कि ये कोई प्रोटेक्टेड एरिया है, नेशनल पार्क हो सकता है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो सकता है, मरीन प्रोटेक्टेड एरिया हो सकता है, कोई भी ये एक प्रोटेक्टेड एरिया है, राइट। अब आप इमेजिन करिए कि इस प्रोटेक्टेड एरिया की जो बाउंड्री है उस बाउंड्री के जस्ट दो इंच की दूरी पे, पाँच किलोमीटर की दूरी पे माइनिंग हो जाए, फैक्ट्री लग जाए, पटाखों की फैक्ट्री बना दी जाए, बड़ा गंदा पॉल्यूशन करने वाला इंडस्ट्री बसा दिया जाए, तो क्या ये जो इंडस्ट्रीज इसकी बाउंड्री के जस्ट बाहर बसेंगी या एक्टिविटीज जो ऐसी पॉल्यूटिंग होंगी, क्या ये इस प्रोटेक्टेड एरिया को इम्पैक्ट नहीं करेंगे? बिल्कुल करेंगी। अगर यहाँ पे कोई इन्वेजिव स्पीसीज आप पैदा कर देते हैं तो अंदर घुस जाएगी, पूरे जंगल को तबाह कर देगी प्रोटेक्टेड एरिया को। यहाँ पे आप पॉल्यूशन करते हैं तो अंदर का पानी, अंदर की हवा गंदी हो जाएगी, राइट। इसलिए हुआ क्या, हमारे कंट्री में एक कॉन्सेप्ट आया इको सेंसिटिव जोन। ये कॉन्सेप्ट आया national wild life action plan 2002 to 2016 के थ्रू। कैसे आया इको सेंसिटिव जोन का concept? National wild life action plan 2002 से 2016 वाले में। तो ये एरिया हो गया जो हम प्रोटेक्टेड एरिया के बाहर एक अलग से एरिया सिक्योर करते हैं, एक्स्ट्रा एरिया, जिसमें हम कुछ एक्टिविटीज़ को ही अलाउ करते हैं। मान लीजिए कि जंगल के अंदर ग्रेजिंग अलाउड नहीं है, नेशनल पार्क है, राइट। तो इस एरिया में जो उसके बाहर का इको सेंसिटिव जोन होगा उसमें इको सेंसिटिव जोन, इसको इकोलॉजिकली फ्रेजाइल एरिया भी कहते हैं क्योंकि फ्रेजाइल है, यहाँ पे आप कुछ करेंगे तो अंदर दिक्कत आ जाएगी। तो जो उसके बाहर मान लीजिए कि हमने ग्रेजिंग अलाउ कर दिया, थोड़ा बहुत एग्रीकल्चर अलाउ कर दिया, लेकिन हम फिर भी इंडस्ट्री नहीं लगाने देंगे। एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ। तो आप ये भी कह सकते हैं कि इको सेंसिटिव जोन क्या है? प्रोटेक्टेड एरिया से बाहर इको सेंसिटिव जोन एक ऐसा ट्रांजिशन एरिया है जिसमें कि प्रोटेक्शन की लेवल धीरे धीरे कम होती है। प्रोटेक्टेड एरिया में प्रोटेक्शन की लेवल बहुत हाई है, आपको बहुत कुछ अलाउ नहीं होगा। इको सेंसिटिव जोन में आपको कुछ चीज़ें अलाउ होंगी और इको सेंसिटिव जोन के बाहर का जो एरिया है, जो आप व्हाइट वाला देख रहे हैं, वहाँ आपको सब अलाउ होगा। तो इको सेंसिटिव जोन एक शॉक अब्जॉर्बर की तरह काम करता है, एक ट्रांजिशन जोन की तरह काम करता है प्रोटेक्टेड एरिया के अराउंड। इस कॉन्सेप्ट का भारत में है ये कॉन्सेप्ट, ये concept wild life action plan, national wild life action plan 2002 से 2016 वाला जो था उसके थ्रू आया। अब मज़ेदार बात यह है कि इंडिया के किसी भी कानून में, दैट मीन्स कि जो एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 है और उसके जो रूल्स हैं 1986 के ही, उसमें कहीं भी इको सेंसिटिव जोन जो है डिफाइन नहीं किया हुआ है, नहीं बताया हुआ उसके बारे में। लेकिन उसी जो हमारा एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 और उसके जो रूल्स हैं उसी में ये लिखा हुआ है कि गवर्नमेंट चाहे तो किसी एरिया में माइनिंग, इंडस्ट्री ऐसी चीज़ों को रेस्ट्रिक्ट कर सकती है। ये जो पावर दिया हुआ है उस लॉ में, उसका यूज़ करके गवर्नमेंट ने 2002 से 16 वाले प्लान में इको सेंसिटिव जोन की कॉन्सेप्ट डाली। तो चलिए शुरुआत करिए। एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 और उसके रूल्स बस इतना कहते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, केंद्र सरकार, can restrict industrial activities, industrial activities रोक सकती है, रिस्ट्रिक्ट कर सकती है। लोकेशन ऑफ सच इंडस्ट्री, कि अगर प्लास्टिक का इंडस्ट्री है तो वो कहाँ पे होगा, कहाँ पे नहीं होगा, इस चीज़ की भी रिस्ट्रिक्शन की जा जा सकती है। इसके अलावा और भी कोई हजार्डस या एनवायरनमेंट के लिए कोई हजार्डस चीज़ है, इंडस्ट्री है, तो कहाँ होगी नहीं होगी, इस पे रिस्ट्रिक्शन लगाई जा सकती है। ऐसी एक्टिविटीज़ को एक तरह कह सकते हैं कि आप किसी रीजन में फिक्स किया जा सकता है कि उसके बाहर होंगी नहीं होंगी। अब यही रूल्स जो हैं आपके एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 और उसके 1986 के रूल्स, उसी का यूज़ करके हमने इको सेंसिटिव जोन या इकोलॉजिकली फ्रेजाइल एरिया डिक्लेयर किया। तो कहते हैं कि एक्ट के थ्रू है, लेकिन एक्ट में ऐसा कोई भी मेंशन नहीं है इको सेंसिटिव जोन या इकोलॉजिकली फ्रेजाइल एरिया का। उस पावर का यूज़ करके हमने किया है। National wild life action plan 2002 से 2016 में केंद्र सरकार कहती है, ये national wild life action plan centre level पे आया, उसमें ये लिखा गया है कि स्टेट गवर्नमेंट की ये जिम्मेदारी है कि कोई भी प्रोटेक्टेड एरिया हो, नेशनल पार्क हो, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो, नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के कॉन्टेक्स्ट में बोला था उन्होंने, नेशनल पार्क या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो, उसके अराउंड 10 किलोमीटर का जो एरिया है that should be ecologically sensitive zone या इकोलॉजिकली फ्रेजाइल एरिया। अब आप यहाँ पे देख रहे हैं can be up to 10 kilometre, 10 kilometre ये वाला एरिया दिख रहा है आपको लंबा सा ज़्यादा, तो ये 10 किलोमीटर है, मिनिमम 100 मीटर भी हो सकता है, बट ये टाइम टू टाइम वेरी कर सकता है। 10 किलोमीटर के अलावा एक्स्ट्रा भी हो सकता है। अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को लगता है कि 10 किलोमीटर के बाहर 20 किलोमीटर का एरिया जो है वो भी टाइगर कॉरिडोर है, तो वो भी एक इकोलॉजिकली सेंसिटिव कॉरिडोर हो गया। तो ये, ये एरिया वेरी करता है, 10 किलोमीटर से लेके 100 मीटर या फिर 10 किलोमीटर के ऊपर भी हो सकता है। जनरली इसको 10 किलोमीटर माना जाता है। एग्जैक्ट एरिया जो है, लेवल ऑफ रिस्ट्रिक्शन रेगुलेशन, ये केस बाय केस वेरी कर सकते हैं। लेकिन रिसेंटली क्या हुआ, सुप्रीम कोर्ट में एक केस की सुनवाई चल रही थी, उस केस के बारे में आप पहले भी पढ़ चुके हैं, अगर आप फिर से जानना चाहें तो टी एन गोदा वर्मन थिरुम्पद, इसी केस के बारे में धीरे धीरे एप्लीकेशन सुप्रीम कोर्ट में जा रही थी। तो सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया, जून 2022 में, ये जून 2022 की बात है, सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि जितने भी प्लेसेस प्रोटेक्टेड एरिया के अराउंड है, कोई भी प्रोटेक्टेड एरिया हो, उसके अराउंड जितना भी एरिया है, एक किलोमीटर, वन किलोमीटर है ना, Supreme Court declared all places within a kilometre, एक किलोमीटर, नॉट टेन, ओके, सारे जो है प्रोटेक्टेड एरिया डिक्लेयर हो गए। अब इस चीज से क्या हुआ कि कई सरकारों को दिक्कत होने लगी, खास करके केरल वगैरह की सरकार दिक्कत होने लगी। वो कहने लगी कि नहीं ऐसा कैसे हो जाएगा कि सारा एक किलोमीटर, कहीं बीस किलोमीटर होगा, कहीं दस किलोमीटर होगा, कहीं पाँच सौ मीटर होगा, कहीं पाँच किलोमीटर होगा, वो तो हमें देखना है ना। तो ये देखिए आपके P T three sixty five में तो अपडेट नहीं था, लेकिन मार्च के लास्ट में फाइनली न्यूज़ आ गई। इनफैक्ट अप्रैल में आई है, अभी चार पाँच दिनों पहले। सुप्रीम कोर्ट ने इस चीज़ पे फिर से सुनवाई की अप्रैल 2023 में और अपने डिसीजन को मॉडिफाई कर लिया है। तो अगर आप पी टी थ्री सिक्सटी फाइव पढ़ते तो दिक्कत आ जाती खाली, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने ये डिसीजन मॉडिफाई कर लिया है और बोला है कि हमने ये गलत डिसीजन दिया था। इको सेंसिटिव जोन जो है मिनिमम वन किलोमीटर वाला जो अराउंड था, ये डिसीजन हम पलटते हैं, क्योंकि इको सेंसिटिव जोन कभी भी यूनिफॉर्म नहीं हो सकता अक्रॉस कंट्री, एरिया स्पेसिफिक होगा और सरकार देख ले कि उसको कितने एरिया में इको सेंसिटिव जोन बनाना है। लेकिन एक बात है, इसी जून 2022 के जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि कोई भी नेशनल पार्क हो या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो, उसके एरिया में, उसके अंदर और उसके बाहर वन किलोमीटर के अंदर माइनिंग जैसी एक्टिविटी नहीं होनी चाहिए। Mining within national park and wildlife sanctuary, एक किलोमीटर के अंदर बाउंड्री ऑफ नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर माइनिंग नहीं होनी चाहिए। इस डिसीजन को सुप्रीम कोर्ट ने नहीं पलटा है जून 2022 वाले के। तो आप कह सकते हैं कि नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अराउंड एक किलोमीटर और उसके अंदर mining as per Supreme Court decision is prohibited, completely prohibited तो रहना ही चाहिए था, लेकिन लोग फिर भी करने लगते हैं। अच्छा, क्या क्या मना है देखिए, रेड वाला मना है, ये देख रहे हैं आप, this is mining. Mining by default मना ही होता है। फिर लकड़ी काटने का जो पूरा पूरा धंधा होता है, टिम्बर वाला, टिम्बर की इंडस्ट्री, जंगल तो काटे जाएंगे, अंदर के काटे जाएंगे, लेकिन टिम्बर की जो पूरी इंडस्ट्री होती है, जो धुआं उठता है वहां से पूरा, ये मना है, है ना। ये आप देख रहे हैं ऐसी फैक्ट्री जहां से धुआं वगैरह निकले, ये मना है। अब ये क्या है, ये मैंने दिखाया है कि सीवेज का पानी जा रहा है, नहीं ये मना है। देन आपको पता है यहाँ पे आप एयरक्राफ्ट भी लो फ्लाइंग नहीं कर सकते, हॉट एयर बलून, ऐसी एक्टिविटीज स्पोर्ट्स वगैरह आप इको सेंसिटिव जोन में नहीं करेंगे। अच्छा, कुछ चीज़ें हैं जो आपको इको सेंसिटिव जोन में थोड़ी बहुत अलाउड है, है ना, फाइन है, फाइन अगर चल रही है तो। लकड़ी काटना वो तो काटा जाएगा, मैंने बोला ये लकड़ी की इंडस्ट्री है, काटना काटना काटा जाएगा। रिसोर्ट वगैरह ठीक है, कोई बात नहीं। और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कम्प्लीटली अलाउड हैं, एग्रीकल्चर, ऑर्गेनिक फार्मिंग, हॉर्टिकल्चर या वाटर हार्वेस्टिंग वगैरह, ये चीज़ें कम्प्लीटली अलाउड हैं। ये जब आप समझ गए तो अब आइए आप इको सेंसिटिव जोन, आपको मैं पी टी थ्री सिक्सटी फाइव में जो आया था वहाँ से पढ़ा दे रहा हूँ, ये दिसंबर वाले में आया था। So T N Godavarman Thirumapad versus Union of India के केस के अराउंड एप्लीकेशन चल रहे थे और ये जून 2022 का करंट अफेयर है। तो इसमें सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि एक किलोमीटर जो होता है वो इको सेंसिटिव जोन आपको डिक्लेयर करना पड़ेगा All states union territories where the minimum जहाँ पे अगर मान लीजिए कि सरकार ने नहीं स्पेसिफाई किया तो सबको एक किलोमीटर का इको सेंसिटिव जोन बनाना पड़ेगा। साथ ही साथ माइनिंग जो है इस एरिया में प्रोहिबिटेड होगी और इको सेंसिटिव जोन जो एक किलोमीटर का बनेगा उसमें भी प्रोहिबिटेड होगी। रिलेटेड न्यूज़ क्या था, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने और भी कुछ कुछ किया था। साथ ही साथ क्या हुआ था, कुछ लोगों ने, मैं आपको आगे हालांकि गाडगिल कस्तूरी रंगन रिपोर्ट पढ़ाऊंगा तो उसको मैं यहाँ पे स्किप कर रहा हूँ क्योंकि नेक्स्ट पेज में माधव गाडगिल एंड कस्तूरी रंगन रिपोर्ट्स की बात है। जब आप उसको पढ़ लेंगे तो ये पढ़ने में आपको समझ में आएगा। तो क्या क्या प्रोहिबिटेड होता है देखिए, कमर्शियल माइनिंग नहीं कर सकते, सॉ मिल लकड़ी की फैक्ट्री नहीं लगा सकते, पॉल्यूटिंग इंडस्ट्री सीवेज वगैरह वाली नहीं लगा सकते, हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट भी अगर मेजर वाला है तो आप नहीं लगा सकते। रेगुलेटेड फेलिंग ऑफ ट्रीज मैंने दिखाया था, लकड़ी काटना अलाउड है, रेगुलेटेड है, आप इनडिस्क्रिमिनेटली लकड़ी नहीं काट सकते। होटल रिसोर्ट बनाइए लेकिन बहुत गंदगी मत करिए। एग्रीकल्चर सिस्टम में ड्रास्टिक चेंज नहीं कर सकते, थोड़ा बहुत एग्रीकल्चर में चेंज कर सकते हैं, ड्रास्टिक नहीं कर सकते। रोड है उसकी वाइडनिंग है वो रेगुलेट रेगुलेटेड रहेगी, और एग्जोटिक स्पेसीज अगर आप इंट्रोड्यूस कर रहे हैं तो वो भी रेगुलेटेड रहेगा। एग्रीकल्चर में ड्रास्टिक चेंज भी रेगुलेटेड रहेगा। परमिसेबल क्या है, rain water harvesting, organic farming, horticulture, right, ongoing agriculture अगर पहले से चल रहा है तो करिए, अगर आप चेंज करेंगे तो आपको वो रेगुलेटेड वाले में आ जाएगा। पहले से जो एग्रीकल्चर चल रहा है चलिए, उसमें कोई दिक्कत नहीं। अडॉप्शन ऑफ ग्रीन टेक्नोलॉजी, ये सारी चीज़ें परमिसेबल हैं। प्रोसीजर कैसे है इको सेंसिटिव जोन का, देखिए यहीं पे लिखा हुआ है कि eco sensitive zone notified and regulated by ministry of environment forest and climate change. Yes, तो प्रोसीजर आप देख लीजिए, it is notified by the central government, और कौन सा पावर का यूज होता है मैंने आपको पहले भी बताया, एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट का ही यूज होता है, क्योंकि गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट रेस्ट्रिक्ट कर सकती है किस एरिया में कौन कौन सी चीज़ें लगेंगी नहीं लगेंगी इकोलॉजी के हिसाब से। तो एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 का सेक्शन थ्री, ये सेक्शन नहीं जानना है आपको, इसके थ्रू गवर्नमेंट को ऐसी पावर है, उसी के थ्रू ई एस जेड होता है, लेकिन याद रखिएगा डिफाइंड नहीं है, मेंशन नहीं है। तो इको सेंसिटिव जोन क्या है, शॉक अब्जॉर्बन है, ट्रांजिशन जोन है, धीरे धीरे प्रोटेक्शन की लेवल की रिक्वायरमेंट कम होती जाती है। देन ह्यूमन एक्टिविटीज जो है यहाँ पे रेगुलेट की जाती हैं rather than prohibit around protected areas. यहाँ पे कंप्लीट प्रोहिबिशन नहीं होता, रेगुलेशन किया जाता है ह्यूमन एक्टिविटीज का। Extent of E S Z as per 2011 guidelines, तो 2011 में गाइडलाइन आया था। जनरली हम लोग इसको 10 किलोमीटर तक मानते हैं, बट अगर इसमें सेंसिटिव कॉरिडोर है, कनेक्टिविटी इकोलॉजिकली इंपॉर्टेंट पैचेज हैं अगर, तो फिर 10 किलोमीटर के बियॉन्ड भी ई एस जेड बनाया जा सकता है। And distribution of an area of E S Z, कितना एरिया होगा और एक्सटेंट ऑफ रेगुलेशन, रेगुलेट कैसे होगा, may not be uniform in all around area kept. ये जो है, एक सेकेंड, ये मैंने नीचे का ओके ओके, यहाँ पे प्रोसेस है, कोई बात नहीं। So distribution of an area of ecologically sensitive zone and extent of regulation कि कितना एरिया में होगा ये जेड और कैसे रेगुलेट किया जाएगा। ये यूनिफॉर्म होना जरूरी नहीं है, एरिया स्पेसिफिक ये वेरी कर सकता है। प्रोसीजर क्या है डिक्लेरेशन का? सबसे पहले आपको एक इन्वेंट्री दिखानी पड़ेगी, इन्वेंट्री ऑफ एक्टिविटीज। हर प्रोटेक्टेड एरिया के अराउंड, कॉरिडोर के अराउंड जो फॉरेस्ट रेंज ऑफिसर्स हैं वो बताएंगे कि यहाँ पे ओवरऑल क्या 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 एक्टिविटी हो रही है। इसको बोलेंगे इन्वेंट्री ऑफ एक्टिविटीज। तो वो इन्वेंट्री की लिस्ट बना लेंगे क्या क्या एक्टिविटीज हो रही हैं। अब एक कमेटी बनाई जाएगी। कमेटी का क्या काम होगा? कमेटी डिमार्केट करेगी कि इको सेंसिटिव जोन का क्या एरिया होना चाहिए। देन एक मास्टर प्लान भी बनाएगी कि उसको कैसे मैनेज करेंगे, राइट, क्या रेगुलेट करेंगे, क्या प्रोहिबिट करेंगे, क्या अलाउ करेंगे, किसके आधार पे? इन्वेंट्री के आधार पे। And the committee generally, this committee which takes the decision of demarcation is generally comprised of, comprises wildlife warden जो होगा उस स्टेट का वार्डन, उसके नीचे का post, and ecologist official from local self government, revenue department. ऐसे लोगों को ये याद नहीं रखना है, बट कमेटी करेगी ये काम। उसके बाद ये चीज़ जो है ministry of environment forest and climate change के पास जाएगा और वो एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट का यूज करके सेक्शन 3 का फाइनल प्रपोजल को फॉरवर्ड करने के बाद वहाँ पे ministry of environment forest and climate change उसको प्रोसेसिंग करके वहाँ पे नोटिफाई कर देगी कि ये एरिया जो है इको सेंसिटिव जोन हो गया और उसमें ये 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 चीज़ें अलाउड रहेंगी। ये समझ गए पूरा इको सेंसिटिव जोन। जब आप इको सेंसिटिव जोन समझ गए तो आप देश का एक बहुत बड़ा मुद्दा जिसमें यूपीएससी का क्वेश्चन भी आ गया था, वेस्टर्न घाट के कंजर्वेशन के मैटर भी समझ जाएंगे। वेस्टर्न घाट का कंजर्वेशन का जो पूरा मैटर है वो इको सेंसिटिव जोन का ही है। क्या है कि देखिए वेस्टर्न घाट पूरा का पूरा जंगल है, उसमें भरे पड़े हैं national park, wild life sanctuary, protected areas. तो अगर हर एरिया के अराउंड 10-10 20-20 किलोमीटर रिजर्व कर दिया जाए तो ना रेल लाइन डेवलप होगी, ना माइनिंग हो पाएगा, ना इंडस्ट्री हो पाएगी। अब ये चीज़ डिबेटेबल हो जाती है। इंडस्ट्री की लॉबी कहती है कि नहीं इतना नहीं होना चाहिए इको सेंसिटिव जोन, कंजर्वेशनिस्ट कहते हैं कि नहीं अगर इको सेंसिटिव जोन नहीं बनाया तो पूरा का पूरा वेस्टर्न घाट ही बर्बाद हो जाएगा। थोड़ा सा डल लग रहा होगा ये इमेज, मुझे पता है, लेकिन स्क्रीनशॉट न्यूज़पेपर से है, ये वाला तो काफ़ी क्लियर था। चलिए मैं अब आपको यहाँ पे बताता हूँ वेस्टर्न घाट का मुद्दा क्या है। उसके लिए हमें दो कमेटी समझनी पड़ेगी और फाइनली ऊपर ये जब कमेटी पढ़ लेंगे तो उसमें सुप्रीम कोर्ट का क्या डिसीजन आया वो यहाँ पे देख लेंगे। नीचे स्पेस नहीं था तो यहाँ डाल दिया, तो आप रिलेट कर लीजिएगा, मैंने हाईलाइट कर दिया। So let's start with Western Ghats conservation and eco sensitive zone का इशू। तो चलिए पहले इस कहानी की शुरुआत करते हैं। 2010 की बात है। 2010 मतलब यूपीए गवर्नमेंट जो थी, यूपीए गवर्नमेंट जो थी उसका सेकंड जो गवर्नमेंट बना था। पहली गवर्नमेंट बनी थी 2004 से 9 और दूसरी बनी थी कब, 9 से 2014, और 2014 के बाद फिर मोदी जी आ गए। तो यूपीए गवर्नमेंट का जो दूसरा वाला कार्यकाल था उस दौरान 2010 में यूपीए गवर्नमेंट क्या करती है, वेस्टर्न घाट में कैसे एनवायरनमेंट का कंजर्वेशन हो सके, साथ ही साथ वेस्टर्न घाट में कितनी इंडस्ट्री वगैरह लगाना अलाउ हो नहीं अलाउ हो, ये सारी चीज़ों पर चर्चा करने के लिए एक इंसान की कमेटी यहाँ पे हेड करते हैं, उसको Madhav Gadgil. So ministry of environment forest and climate change invites Madhav Gadgil to lead a committee जो कि वेस्टर्न घाट की सिचुएशन को स्टडी करेगी इकोलॉजी और एनवायरनमेंट के कॉन्टेक्स्ट में। गाडगिल जी को जोश आ गया कि मुझे बुलाया गया है, मैं तो माधव गाडगिल हूँ, मुझे वेस्टर्न घाट को प्रोटेक्ट करना है। वेस्टर्न घाट कितना बड़ा बायोडाइवर्सिटी हॉट स्पॉट है, हॉटेस्ट हॉट स्पॉट है पूरे वर्ल्ड में, तो इसको तो प्रोटेक्ट करने के लिए मेरी जिम्मेदारी है। तो ये जो कमेटी थी माधव गाडगिल की, ये माधव गाडगिल साइकिल पर बैठ के पूरा वेस्टर्न घाट में घूमते हैं। साइकिल पर क्यों? क्योंकि इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया है ना, तो वेस्टर्न घाट में पूरा घूमते हैं, पैनल मीटिंग करते हैं, कंसल्टेशन करते हैं गवर्नमेंट एजेंसी के साथ जम के, 40 एनवायरमेंटल ऑर्गेनाइजेशन के साथ बात करते हैं। यही जो एनवायरमेंटल ऑर्गेनाइजेशन जो एनजीओ होते हैं जो कि इंडस्ट्री वगैरह के लिए प्रोटेस्ट करते हैं हमेशा कि नहीं लगनी चाहिए, तो ऐसे एनवायरमेंटल एनजीओ वगैरह ऑर्गेनाइजेशन को कंसल्ट करते हैं। तो इनको जो है सुझाव दिया जाता है कि ज़बरदस्त प्रोटेक्शन करना है, इंडस्ट्री तो बिल्कुल बंद करवा देनी चाहिए वेस्टर्न घाट में। फाइनली अगले साल 2011 में ये कमेटी रिपोर्ट देती है मिनिस्ट्री को, लेकिन मिनिस्ट्री जब रिपोर्ट देखती है तो वो मतलब आश्चर्यचकित हो जाती है, शौक लग जाता है मिनिस्ट्री को, क्योंकि इनके रिकमेंडेशन के हिसाब से तो वेस्टर्न घाट में सारी चीज़ें बंद हो जानी थी। अब तो मिनिस्ट्री को लगता है कि अब हम कैसे करेंगे, अब हम क्या करें, कैसे डेवलपमेंट होगा इस एरिया का, ये तो पूरा रिस्ट्रिक्ट कर रहे हैं। एनीवे, गाडगिल रिपोर्ट की जो मुख्य बातें हैं उसमें ये है कि उन्होंने ये बोला कि वेस्टर्न घाट का जो पूरा का पूरा एरिया है पूरा ही ecologically sensitive area ESA declare होना चाहिए। अब ये ईएसए क्या है? इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया डिक्लेयर करिए, नाम आप कोई भी दे सकते हैं ना। एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट में तो बस रेस्ट्रिक्शन लगाने की बात है, डेफिनेशन तो टर्म तो वहां भी नहीं है इको सेंसिटिव जोन या इकोलॉजिकली फ्रेजाइल एरिया, नाम तो कुछ भी दे सकते हैं। तो गाडगिल जी ने बोला कि आप दीजिए इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया नाम। अच्छा, UPSC कितनी इजी क्वेश्चन पूछता है, UPSC पूछता है कि वेस्टर्न घाट को स्टडी करने के लिए जो कमेटी बनी थी उसका नाम क्या। <laughs> तो इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया, इस इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया में अब चूंकि पूरा इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया डिक्लेयर हो गया तब तो कुछ होगा ही नहीं, ना रेलवे ना बस, कुछ नहीं चलेगी इस एरिया में, और पूरा वेस्टर्न घाट इंपॉर्टेंट है। तो इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया ESA को तीन रीजन में डिवाइड करेंगे। ये बड़ा इंपॉर्टेंट इसका मेंशन था यहाँ पे।
अब इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया में इको सेंसिटिव जोन की बात होगी, eco sensitive zone 1, 2 and 3, और सब में रिस्ट्रिक्शन की जो है अलग-अलग की लेवल होगा, अलग-अलग लेवल होगा। साथ ही साथ ये बोला कि ये जो ई एस जेड 1, 2 और 3 डिसाइड होंगे ये ब्लॉक लेवल पे या तालुका लेवल पे डिटरमाइन होने चाहिए। डन। बहुत ज़्यादा डिसेंट्रलाइजेशन आप देख रहे हैं लोकल लेवल पे। एंड साथ ही साथ ये बोल दिया कि no new polluting industries, red orange category बताई। हाँ, ये भी जानने की बात है, इन्होंने ना इंडस्ट्री को रेड ऑरेंज ऐसे करके कैटेगरीज बताई। रेड ज़्यादा खतरनाक है, ऑरेंज कम खतरनाक है, but anyway no red category, no orange category industry was permitted in E S Z one and two. ये बहुत ज़्यादा सेंसिटिव थे। और जो इंडस्ट्री ऑलरेडी मान लीजिए कि एग्जिस्टिंग है रेड कैटेगरी या ऑरेंज कैटेगरी में ई एस जेड 1 2 में, तो 2016 तक ये रिपोर्ट आई थी 11 में, उसको वहाँ से फेज आउट कर देना है। तो मैंने आपको बताया कि ये रिकमेंडेशन सुनकर गवर्नमेंट डर गई, अब क्या करें। तो गवर्नमेंट ने परेशान होके कि भाई एक कह सकते हैं आप आर्टिफिशियल कमेटी बनाई और बोला कि ये जो माधव गाडगिल ने इतना कुछ बोल दिया ना, थोड़ा उसको डाइल्यूट करो। तो मिनिस्ट्री जो है अगले ही साल 2012 में एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री एक नई कमेटी बनाती है, उसकी चेयरमैनशिप जाती है के कस्तूरी रंगन को, और वो बोलते हैं उसको, गवर्नमेंट बोलती है कि आप कुछ स्टडी वगैरह मत करिए ज़्यादा, आप सिंपली जो है गाडगिल की रिपोर्ट आई है उसको पढ़िए और थोड़ा रिलैक्स करिए। तो कस्तूरी रंगन कमेटी ने अगले साल रिपोर्ट दे दिया फट से 6 महीने में मिनिस्ट्री को। कस्तूरी रंगन रिपोर्ट की जो मिनिस्ट्री को रिपोर्ट जो गई वहाँ पे तुरंत उसका इन प्रिंसिपल अप्रूवल हो गया अक्टूबर में। इन प्रिंसिपल मतलब क्या, फाइनल पेपर वगैरह पे साइन नहीं, लेकिन हाँ चलो ठीक है। और 2014 में देखिए कि मिनिस्ट्री ने ड्राफ्ट नोटिफिकेशन निकाला कि हम लोग के कस्तूरी रंगन की रिपोर्ट को मानेंगे, बट ये ड्राफ्ट नोटिफिकेशन था। यह मुद्दा पूरा लंबे टाइम तक अटका रहा, सुप्रीम कोर्ट में केस जाते रहे, सब कुछ होता रहा। गवर्नमेंट से पूछे तो गवर्नमेंट साफ साफ कुछ कह नहीं रही है, क्योंकि ये सारे एरिया तो स्टेट में आते हैं, तो स्टेट वाले अलग परेशान, केंद्र सरकार अलग बोल रही है, तो आपस में लड़ते झगड़ते बहुत टाइम बीत गया। फिर जो कस्तूरी रंगन रिपोर्ट आई थी उसकी बात देखिए, उन्होंने क्या बोला, कोई इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया और 1 2 3 ई जेड 1 2 3 ऐसा नहीं बना। उन्होंने बोला कि पूरे के पूरे वेस्टर्न घाट को हम दो रीजन में डिवाइड कर देंगे, एक होगा नेचुरल लैंडस्केप, एक होगा कल्चरल लैंडस्केप। अगर जो नेचुरल लैंडस्केप की बात करें तो वो पूरे के पूरे of the natural landscape it picked out merely 37% as biologically rich with some measure of contiguity, any restriction were only placed in this area. तो पहले तो उन्होंने वेस्टर्न घाट को वेस्टर्न घाट को नेचुरल और कल्चरल में डिवाइड कर दिया, फिर नेचुरल के अंदर ओनली 37% को उन्होंने बोला कि ये बायोलॉजिकली रिच एरिया है, और उसमें भी ऐसा एरिया जहाँ पे कंटिन्यूटी हो, कंटिग्विटी हो, सॉरी, जुड़ाव हो एक कॉरिडोर से दूसरे कॉरिडोर के बीच में, यहाँ पे थोड़ा बहुत उन्होंने मेंटेनेंस की अपने प्रिंसिपल की with some measure of contiguity. Contiguity मतलब क्या होता है, एक एरिया प्रोटेक्टेड तो उसके एरिया प्रोटेक्टेड, तो बीच का जो एरिया है उसको भी प्रोटेक्टेड डिक्लेयर कर दिया, बायोलॉजिकली रिच, ऐसा कम थोड़ा बहुत ऐसा भी किया। साथ ही साथ it propose the demarcation of ecologically sensitive area to be done at the village level. Village level पे कस्तूरी रंगन के ऊपर जो आई थी पिछली रिपोर्ट माधव गाडगिल, उन्होंने ब्लॉक लेवल पे बोला था, तो इन्होंने विलेज लेवल पे बोला, उन्होंने ऊपर के लेवल पे बोला था ब्लॉक तालुका के, ये नीचे के लेवल पे चले गए इनफैक्ट विलेज लेवल पे। लेकिन क्यों किया गया है? क्योंकि विलेज लेवल पे डिमार्केशन होगा तो रिस्पॉन्सिबिलिटी एक तो विलेज की आ गई, सरकार का हाथ छूट गया, वहाँ पे ग्राम सभा वगैरह देखेगी। और दूसरी बात ये कि विलेज लेवल का होगा तो छोटा छोटा डिमार्केशन होगा, ब्लॉक लेवल पे डिमार्केट कर देंगे तो बड़ा एरिया डिमार्केट हो जाएगा प्रोटेक्टेड। और साथ ही साथ बोला कि ओनली रेड, ऑरेंज हटा दिया, only red category industry were completely restricted, heavily polluting और जैसे कि माइनिंग वगैरह जो है वो रेड कैटेगरी में आता है। तो इनका कलर कोडिंग रहा, लेकिन मना किसको, रेड। गाडगिल में क्या था, रेड ऑरेंज दोनों मना था, जो एग्जिस्टिंग है 2016 तक उनको फेज आउट करना था। तो अब ऐसा कुछ नहीं है, रेड वाले को मना किया, एरिया भी काफ़ी घटा दिया, और साथ ही साथ डिमार्केशन किस लेवल पे करना है, विलेज लेवल पे। जब आप ये समझ गए सारी चीज़ों को, इवोल्यूशन को, तो आप इस पिक्चर को भी देखिए। वेस्टर्न घाट किस किस स्टेट में सिचुएटेड है, ऐसा भी क्वेश्चन आ चुका है, नंबर के हिसाब से आया था कि कितने स्टेट में है वेस्टर्न घाट। तो गुजरात में भी है वेस्टर्न घाट, याद रखिएगा, बट कंफ्यूज मत होइएगा, गुजरात में है, एमपी बगल में है, लेकिन एमपी में वेस्टर्न घाट नहीं आता। तो गुजरात में है वन, महाराष्ट्र में है टू, देन उसके बगल में महाराष्ट्र और कर्नाटक के बीच में यहाँ गोवा दबा हुआ है, तो गोवा में है तीन, कर्नाटक में है चार, यस, केरल में है पाँच, और केरल से जो जुड़ा हुआ एरिया है तमिलनाडु का वहाँ पे छः। ऐसे करके वेस्टर्न घाट है। ये जो एरियाज देख रहे हैं ये वेस्टर्न घाट में ही आते हैं। तो यहाँ पे दोनों के बीच का एक आ, मतलब कह सकते हैं कि आपकी वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट का मीटिंग पॉइंट भी है, और वो मीटिंग पॉइंट एक टाइगर रिजर्व है। Can you name that? ये क्वेश्चन भी आ चुका है UPSC में, कौन सा टाइगर रिजर्व है वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट मिलते हैं। बट ये समझ गए ना, वेस्टर्न घाट one two three four five and six state में है। इफ यू आस्क कि क्या आंध्र प्रदेश में है, नहीं। क्या तेलंगाना में है, नहीं। क्या एमपी में है, नहीं। ठीक ना। चलिए इन रिपोर्ट्स को देखिए। ये आई थी न्यूज़ कुछ सालों पहले, एक साल पहले। The Union Ministry of Environment and Forest has ruled in favour of Kasturi Rangan report. ये जो हमारी करंट गवर्नमेंट आई, इन्होंने भी कस्तूरी रंगन के रिपोर्ट के फेवर में रूल किया। गाडगिल रिपोर्ट रिजेक्टेड है एक तरीके से, साइलेंटली रिजेक्टेड है। कस्तूरी रंगन पैनल ने बोला था कि इतने सारे विलेज होने चाहिए, आपको याद नहीं रखने, महाराष्ट्र में, कर्नाटक में, तमिलनाडु में, केरल में, गोवा में और गुजरात में, जिसको क्या कहना है, इकोलॉजिकली सेंसिटिव कहना है, विलेज लेवल पे, है ना।
हाउएवर कर्नाटका कहता है कि आपने हमको कितना विलेज बोला इकोलॉजिकली सेंसिटिव, 1576, हम कितना है हमारा सेंसिटिव 153। ऐसा क्यों कह रहा है स्टेट? क्योंकि स्टेट को वहाँ पे इंडस्ट्री लगानी है, डेवलपमेंट करना है। आप इतना प्रोटेक्ट कर दोगे तो स्टेट पीछे रह जाएगा, तो वो कहते हैं हमारे तो 153 ही है। गोवा को कितना बोला 99, गोवा कहता है 50। आप देख रहे हैं गाडगिल तो छोड़िए, कस्तूरी रंगन की रिपोर्ट पे भी स्टेट लड़ रहे हैं कि नहीं हमारा कम डिमार्केट होना चाहिए। केरला कहता है कि नहीं जितना एग्रीकल्चरल लैंड है और जहां पे लोग रह रहे हैं ये कोई भी इको सेंसिटिव में नहीं आना चाहिए। तो केरला सबसे ज्यादा गुस्सा था, गाडगिल से तो सब गुस्सा थे, कस्तूरी रंगन से भी सारे गुस्सा थे, बाकी जो है रिस्पॉन्ड करने बाकी थे और इनको टाइम मिला हुआ था। अब देखिए गाडगिल वर्सेस कस्तूरी रंगन। गाडगिल रिपोर्ट में एंटायर वेस्टर्न घाट को हमने इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया पूरे के पूरे को डिक्लेयर कर दिया था, पूरे के पूरे को तीन जोन में। उन्होंने क्या बोला था कि pesticide, genetically modified crop sensitive area में नहीं होने चाहिए, क्वारिंग माइनिंग तो होनी नहीं चाहिए, रेड वाले हो गए वो। डैम है अगर, तो अगर उसको डैम है बन रहे हैं तो डिकमीशन कर दीजिए, बन रहे हैं तो रोक दीजिए। हम्म, plantations to be change gradually to natural forest. अगर आपने प्लांटेशन लगाई है वेस्टर्न घाट में तो पूरा प्लांटेशन धीरे धीरे खत्म कर दीजिए, जंगल लगाइए आप। देखिए मुद्दा तो गर्म होगा राइट, क्योंकि इसमें एनजीओ इन्वॉल्व हो गए थे बहुत ज्यादा। Then recommended in national authority to oversee the, ये भी याद रखिएगा, ये जो आपकी माधव गाडगिल रिपोर्ट थी उसने ये भी कहा था कि कंजर्वेशन ऑफ वेस्टर्न घाट के लिए एक नेशनल अथॉरिटी इस्टेब्लिश होनी चाहिए। यस, ग्राम सभा यहाँ पे भी इंपॉर्टेंट थे। What about Kasturi Rangan? Hmm, Kasturi Rangan कहते हैं कि सेंसिटिव एरिया जो है नेचुरल लैंडस्केप होगा, जो कल्चरल एरिया है उसमें तो हम कुछ करेंगे ही नहीं, और उसमें नेचुरल लैंडस्केप में 37% जो है वो सेंसिटिव एरिया माना जाएगा, बायोलॉजिकली इंपॉर्टेंट एरिया, राइट। 63% जो है वो ह्यूमन सेटलमेंट का है तो उसको तुम छेड़ेंगे नहीं, प्लांटेशन को छेड़ेंगे नहीं, एग्रीकल्चर फील्ड को छेड़ेंगे नहीं, उनको कल्चरल लैंडस्केप बोल देंगे। अच्छा एक सेकेंड, 37% ऑफ द वेस्टर्न घाट, अच्छा ठीक है, नेचुरल लैंडस्केप यहाँ पे थोड़ा दूसरा जो न्यूज़ था वो कंफ्यूजिंग था। नेचुरल लैंडस्केप ओवरऑल का 37 है और जो बाकी है कल्चरल वो 63 और उसमें ये सारे हैं, ठीक ना, ऐसे है, सॉरी 37 प्लस 63 का हिसाब किताब है, पूरा पूरा 100 है, तो पूरा का पूरा वेस्टर्न घाट अगर 100 हुआ तो 37% क्या है, नेचुरल लैंडस्केप है, और 63 क्या है, cultural. Done. Mining red category में आएगा, ये तो मना है, थर्मल प्लांट भी मना है, एंड अगर मान लीजिए कि 20,000 स्क्वायर किलोमीटर के ऊपर का बिल्डिंग है तो ये सब मना है नेचुरल लैंडस्केप में। हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो है they can be allowed detailed study के बाद। माधव गाडगिल में हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट भी बड़े वाले मना थे। Instead of new regulatory authority existing mechanism, मैंने बोला था ना ये इंपॉर्टेंट है। इसने बोला गाडगिल ने कि कंजर्वेशन ऑफ वेस्टर्न घाट के लिए एक अथॉरिटी बननी चाहिए। आप समझ रहे हैं, अथॉरिटी बनेगी तो कंजर्वेशन ज़्यादा होगा, अप्रूवल नहीं मिलेगी। इन्होंने बोला कि नहीं, कोई रेगुलेटरी अथॉरिटी नहीं होनी चाहिए, एग्जिस्टिंग मैकेनिज्म उसको मजबूत करना चाहिए, right. Western Ghat extend from Kanyakumari in the south, Tamil Nadu में पड़ता कन्याकुमारी, नॉट केरल, से लेकर Tapti river in the north in Gujarat, इसकी लेंथ लगभग 1500 किलोमीटर है, विड्थ 10 किलोमीटर से 200 किलोमीटर वैरी कर सकती है। 6 स्टेट में वो मैंने दिखा दिया, टोटल एरिया वगैरह नहीं जानना, प्रोटेक्टेड एरिया काफ़ी ज़्यादा है उसमें।
नेचुरल लैंडस्केप वगैरह इतना है, उसमें फॉरेस्ट, ग्रास लैंड, स्क्रब सब आते हैं, कल्चरल लैंडस्केप, टोटल विलेजेस वगैरह आपको नहीं जानना। So are you clear about this? But now come coming to the 2022 news which I have added personally. Okay, Ministry of Environment Forest has finally notified approximately इतना square kilometre of Western Ghat spread across 6 state as ecologically sensitive area. किसके हिसाब से होगा ये? कस्तूरी रंगन के हिसाब से। लेकिन इसका भी ड्राफ्ट नोटिफिकेशन आया है, अप्रूवल नहीं आया है। तो अप्रूवल नहीं आया तो ये फाइनली क्या हुआ कि ये इन्होंने काफी पहले डिक्लेयर किया था, एक दो साल में वो लैप्स हो गया 2020 में, 18 में शायद किया था डिक्लेयर, तो 20 में ये लैप्स हो गया। तो गवर्नमेंट को अब नया नोटिफिकेशन निकालना था। So the centre in July 2022 notified again, और देखिए घटा दिया। अब बोला कि देखो नहीं 46,000 किलोमीटर ही हमारा इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया होगा। लेकिन इस इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया में घटाव इसलिए हुआ है, गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल नहीं है इसमें। गवर्नमेंट ने केरल के बारे में इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया क्यों डिक्लेयर नहीं किया, केरल को क्यों नहीं डाला? हम्म, क्योंकि केरल को जब भी जब भेजते थे हर बार केरल रिजेक्ट कर देता था, क्योंकि मेरे सारे विलेज, सारे हैबिटेशन में कोई छेड़छाड़ नहीं करेगा। केरल ने खुद का अपना फिजिकल वेरिफिकेशन करना शुरू किया है ई एस ए का, वो स्टेट की रिकमेंडेशन है और कहता है कि इतना है, इतना है, इतना है, उसके हाई वर्किंग ग्रुप का प्लान। ये मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट फॉरेस्ट का कहना था कि केरल अपना काम खुद देख रहा है तो हम उसके बीच में नहीं पड़ेंगे। अब आ जाइए आप यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला। गवर्नमेंट ने तो कस्तूरी रंगन रिपोर्ट को फॉलो कर लिया, तो supreme court quashes plea against Gadgil Kasturirangan report. क्या था ये रिपोर्ट के पहले प्ली क्या आया था? प्ली, ये प्ली फाइल किया था सुप्रीम कोर्ट में लोगों ने कि हम लोग जो है गाडगिल कमेटी के रिपोर्ट को और कस्तूरी रंगन कमेटी के रिपोर्ट को भी वेस्टर्न घाट में इंप्लीमेंट नहीं करें। आप पूछेंगे कस्तूरी रंगन को क्यों, कैसे नहीं इंप्लीमेंट कर रहे हैं? जो नोटिफिकेशन आ रहे हैं वो ड्राफ्ट नोटिफिकेशन आ रहे हैं, उस पर कुछ काम नहीं हो रहा, चल रहा है, बस लटका हुआ है। तो पिटिशनर ने बोला कि इससे लोगों की राइट टू लाइफ चली जाएगी, क्योंकि वेस्टर्न घाट में लोग जो रह रहे हैं उनकी जिंदगी खत्म हो जाएगी अगर आप इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया पे फैक्ट्री लगाओगे या नहीं बंद करोगे। वेस्टर्न घाट कंजर्वेशन का बैकग्राउंड यहाँ भी दिया हुआ है। गाडगिल पैनल 64% वेस्टर्न घाट के इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया में बोल रहा था, और 3 डिग्री में, वो डिग्री मैंने आपको बता दी है। कस्तूरी रंगन जो है उन्होंने 2013 में वो बोला कि 37% एरिया को ही प्रोटेक्ट करेंगे ecologically sensitive area. Kasturirangan report remove the system of gradation, E S Z one, E Z one, E Z two, E Z three, ऐसा कुछ भी नहीं था। एंड इन्होंने ये बोला कि जो रेड, ऑरेंज और ग्रीन है ये चलेगा, रेड वाला मना रहेगा, ऑरेंज ग्रीन चलेगा। तो 3 कैटेगरी की इंडस्ट्री डिफाइन हुई थी माधव गाडगिल में, रेड, ऑरेंज, ग्रीन। ये कलर कोडिफिकेशन आपके कस्तूरी रंगन ने भी रखा, रिलैक्स कर दिया। माधव गाडगिल ने ऑरेंज वाला रेड वाला दोनों मना किया था इंडस्ट्री, कस्तूरी रंगन रेड मना करती है ओनली, एक्टिविटीज के हिसाब से, पॉल्यूटिंग इफेक्ट के हिसाब से ये कैटेगराइजेशन है। साथ ही साथ जो कस्तूरी रंगन है उन्होंने ब्लैंकेट बैन किया mining, quarrying, setting of red category industry पे, थर्मल पावर प्रोजेक्ट पे, केरला गवर्नमेंट दोनों रिपोर्ट से कन्फ्लिक्ट में है। केरला गवर्नमेंट ने बोला फाइनली कि हम इम्प्लीमेंट करेंगे women versus women report, women v women, वहाँ के चीफ मिनिस्टर थे ना, Oommen v Oommen report that recommended that plantation, ये कोई होगा वहाँ का बायोलॉजिस्ट में भी, छोड़िए ना, that plantations and habitated areas in the Western Ghat should be kept out of the. Kerala government कह रही है कि जहाँ भी प्लांटेशन है, जहाँ भी हमारा हैबिटेशन है, उसको हम ई एस ए में, इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया में नहीं डालेंगे। अब इसी के लिए किसी ने प्ली दिया था कि नहीं आप इंप्लीमेंट करवाई, तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला हमको क्या मतलब, तुम जो देखना है देख लो, हम नहीं डालेंगे इसके बीच में। जब एनजीओ वगैरह लोगों का मेंशन आ ही गया तो आप ये पढ़िए, चिपको आंदोलन, एपिको आंदोलन। देखिए बर्थ ऑफ चिपको की बात करें तो 1974 में Chipko movement began spontaneously in a village. Village का नाम वाज रेनी। वहाँ पे 28 लोकल विमेन जिनकी लीडर थी गौरा देवी, उन्होंने क्या किया कि फॉरेस्ट के जो कॉन्ट्रैक्टर थे उनको बोला कि हम आपको इस एरिया में ट्री नहीं काटने देंगे। अब ये गौरा देवी कहाँ थी, क्या शुरू किया वो देखेंगे, पहले आप यहाँ आइए। देखिए 1973 में ये एक नॉन वायलेंट एजिटेशन था और इसमें करना क्या था, ट्री का प्रोटेक्शन करना था मेनली, राइट। और इसमें वीमेन ने काफ़ी पार्टिसिपेट किया, इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और इसके कारण सोसाइटी में एक वीमेन के स्टेटस में भी थोड़ा अपराइज हुआ, सुधार हुआ। अब ये मूवमेंट कहाँ हुई थी? उस समय पे 1974 में ये अपराइजिंग हुई थी उत्तर प्रदेश के चमोली डिस्ट्रिक्ट में। आज ये चमोली उत्तराखंड में है। बाय द वे अगर मैं ये पूछूँ कि ये जहाँ पे आज जमीन धंस रही है, पूरा जो एरिया है जिसको आप लोग जोशी मठ कहते हैं, ये जोशी मठ भी एक टाउन चमोली डिस्ट्रिक्ट का ही है, राइट। देखिए उत्तराखंड ज्योग्राफिकली या डेमोग्राफिकली आप जो कहना चाहें दो रीजन में डिवाइडेड है। हर स्टेट के रीजन होते हैं ना मल्टीपल, गुजरात का भी है, उत्तराखंड का है। जैसे गुजरात का एक सौराष्ट्र आप सुनते होंगे, राइट, कच्छ सुनते होंगे। तो उत्तराखंड इसी तरीके से दो रीजन में डिवाइडेड है। एक है गढ़वाल डिवीजन, दो डिवीजन जो आप जानते हैं, डिवीजन के अंदर डिस्ट्रिक्ट होते हैं, राइट। देखिए स्टेट हुआ, स्टेट के नीचे डिवीजन हुआ, डिवीजन के अंदर डिस्ट्रिक्ट हुआ और डिस्ट्रिक्ट के अंदर सब डिवीजन हुआ। जो सब डिविजनल मजिस्ट्रेट बनते हैं, एसडीएम बनते हैं, वो सब डिवीजन के लेवल पे बनते हैं और उनके ऊपर जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट बनते हैं वो डिस्ट्रिक्ट के लेवल पे बनते हैं, राइट। तो गढ़वाल डिवीजन और कुमाऊं डिवीजन, ये जो एरिया आप देख रहे हैं ये गढ़वाल डिवीजन है। इसमें इंपॉर्टेंट काफी हरिद्वार है, देहरादून है, राइट। और फिर आप देखिए इसके एकदम नॉर्थ में काफी ऊपर चमोली है, यहीं पे कहीं जोशीमठ सिचुएटेड है। अगर बात करें कुमाऊं डिवीजन की तो उसमें नैनीताल, अल्मोड़ा, पिथौरागढ़ जो कि नेपाल से ऐसे जुड़ेगा, काला पानी का इशू आएगा, ये उधम सिंह नगर, ये सारे जो डिस्ट्रिक्ट हैं गढ़वाल डिवीजन में हैं, सॉरी कुमाऊं डिवीजन में हैं। So you can see Uttarakhand का कुमाऊं डिवीजन में चमोली नाम की जगह जोशीमठ, इसी चमोली में 1974 में ये मूवमेंट हुआ। गौरा देवी ने शुरुआत की थी, 28 लोकल वीमेन को लीड किया था और फॉरेस्ट के जो ऑफिसर थे उनको बोला था हम जंगल काटने नहीं देंगे। Uprising originated in Uttar Pradesh Chamoli district, now in Uttarakhand 1973 and उसके बाद वो धीरे धीरे पूरे स्टेट में तो फैल गया, पूरे इंडिया में, खास करके नॉर्थ इंडिया में लोगों ने इंस्पायरेशन ले ली। लेकिन आपको तो ये समझ में आया मॉडर्न वर्ल्ड में चिपको आंदोलन। ये चिपको आंदोलन आज का नहीं है, बड़ी दुखद घटना हुई थी एटीन्थ सेंचुरी में। ये एटीन्थ सेंचुरी में बिश्नोई कम्युनिटी, अमृता देवी उनकी लीडरशिप ले रही थी। राजस्थान के जोधपुर के जो राजा थे वो ऑर्डर करते हैं कि खेजरी की जो ट्रीज है, देखिए ट्री का नाम क्या है, खेजरी ट्री, और गांव का नाम कहाँ पे जो ट्री काटी जा रही है वो भी खेजरी विलेज है। तो खेजरी विलेज की खेजरी ट्री काटी जा रही थी, राजा जी ने ऑर्डर दिया था, तो गांव की महिलाएं जिनको लीड कर रही थी अमृता देवी, वो सारी महिलाएं ट्री से चिपक गईं जाके, पुरुष भी चिपके। राजा जी ने ऑर्डर दे दिया और वहां पे डोजेंस ऑफ बिश्नोई कम्युनिटी के लोगों की हत्या कर दी गई। लेकिन इसके बाद राजा जी का दिल पिघला, रॉयल डिक्री दिया और बोला कि बिश्नोई विलेजेस में ट्री नहीं काटे जाएंगे। यही बिश्नोई कम्युनिटी जो है वो सलमान खान के खिलाफ केस लड़ रही है क्योंकि वो एनवायरनमेंट को बड़ा प्रोटेक्ट करते हैं। यही बिश्नोई कम्युनिटी से परी बिश्नोई आती हैं, IAS ऑफिसर बनी और रिसेंटली एमएलए से शादी भी रचाई है। खैर सब पता होना चाहिए, मैं बोल रहा हूं ना। आर्ट एंड कल्चर में भी आप पढ़ेंगे Bishnoi is actually Bishnoi, 29 principles follow करते हैं। तो साथ में आप ये भी पढ़ाई कर लीजिए कि राजस्थान में IAS परी बिश्नोई की सगाई हुई, दादी और मां ने किया डांस, फोटो हुई वायरल, है ना। आदमपुर के एमएलए भव्य बिश्नोई के साथ राजस्थान में शादी हुई, दोनों एनिमल के प्रोटेक्शन करेंगे। ये देखिए दादी माँ डांस कर रही हैं दोस्तों, फोटो वायरल हो गया है दोस्तों, तो फिर आप भी देख सकते हैं। और इस तरह से कल्चरल पूरा प्रोग्राम हुआ और आपकी भी इसी तरह से एक दिन शादी हो जाएगी अगर आप एग्जाम क्वालिफाई कर लेंगे। दोस्तों अगर हम बात करें भव्य बिश्नोई की तो ये पुरुष हैं। भव्य बिश्नोई, जन्म हुआ था इनका 1993 में, भारतीय जनता पार्टी के पॉलिटिशियन हैं। हरियाणा लेजिस्लेटिव असेंबली से ये आदमपुर से हरियाणा लेजिस्लेटिव असेंबली में हैं और ये पूरे के पूरे हरियाणा लेजिस्लेटिव असेंबली में यंगेस्ट लॉ मेकर हैं। 1993 में इनका जन्म हुआ था दोस्तों। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी क्रिकेट क्लब के लिए ये क्रिकेट खेलते थे। दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि अभी जो भव्य बिश्नोई जिससे परी बिश्नोई की शादी हुई है, उनके पिताजी का नाम है कुलदीप बिश्नोई। ये भारत के बहुत बड़े पॉलिटिशियन हैं, हरियाणा लेजिस्लेटिव असेंबली के फोर्थ टाइम खुद मेंबर रहे हैं, चार बार मेंबर रहे हैं, आदमपुर से ही रहे हैं, हिसार हरियाणा से, आदमपुर हिसार में पड़ता है।
और आपको दोस्तों ये भी जानना चाहिए कि इनके पिताजी का नाम क्या था, ये देखिए भजन लाल। और अगर भजन लाल की बात करें तो वो politician three time chief minister थे हरियाणा के, 1979, 1982। आप समझते हैं कहाँ कहाँ शादी होती बड़ी फैमिली में, आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। Minister of environment forest and climate change भी रहे थे राजीव गांधी के गवर्नमेंट में, जिसके बारे में अभी आप पढ़ रहे हैं। समझ गए हैं, चीजें ऐसी होती हैं। माता की बात करें अगर, सासू माँ की बात करें, रेणुका बिश्नोई, वो भी बीजेपी की पॉलिटिशियन है और हांसी से 2014 में हरियाणा जनहित जनहित कांग्रेस के टिकट पे वो जीती थी। And then she joined BJP और कुल अपने हस्बैंड के साथ उन्होंने ज्वाइन कर लिया था। और समझिए इन्हीं चीज़ों को, उन्हीं के दोनों के बच्चे हैं तीन, भाव्य बिश्नोई जिससे परी बिश्नोई की शादी हो गई, चैतन्य बिश्नोई और साई बिश्नोई। चैतन्य बिश्नोई जो देवर हुए परी बिश्नोई के, वो जो है इंडियन क्रिकेटर हैं, हरियाणा के लिए खेलते हैं। 2020 में डेब्यू वगैरह भी हो गया, आईपीएल के ऑक्शन वगैरह में भी गए थे, है ना। ये इसलिए आपको बता दिया कि अगर आपको लग रहा है कि ias ने एमएलए से क्यों शादी की, तो आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाना चाहिए लोकहित में, चीज़ों को समझें। ऐसे नहीं कि कोई रैंडम एमएलए से शादी कर लेंगे। पिता ससुर जी के पिताजी तीन बार सीएम रह चुके हैं। चलिए, ओरिजिनल चिपको आंदोलन यही बिश्नोई कम्युनिटी की बात है एटीन सेंचुरी में, ये तो आप समझ गए। अमृता देवी ने शुरुआत की थी। अच्छा, जो मॉडर्न ट्रिगर था चिपको मूवमेंट का was the growth in the development that Uttar Pradesh witnessed following 1963। जो 1973 का मैंने बताया, ये क्यों हुआ था कि 1963 में चाइना इंडिया बॉर्डर कन्फ्लिक्ट वगैरह की बात हुई थी, तो धीरे धीरे सेना ने यहाँ पे जंगल वगैरह काटने शुरू किए। धीरे धीरे सरकार ने सोचा कि अगर इस एरिया में इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं करेंगे तो कल का कुछ और भी हो सकती है दिक्कत, तो इंडस्ट्रियलाइजेशन होने लगी। तो होना क्या था कि इंडस्ट्री जो है जंगल काटती थी, लोगों को जंगल में एंट्री नहीं हो रही थी, तो लोग नाराज हो गए कि हमारा जंगल हमें ही एंट्री नहीं मिल रही है। It was then environmentalist, Gandhian social activist Chandi Prasad Bhatt, founder of the cooperative organisation Dasholi Gram Swaraj Sangh, led the first Chipko movement near the village of Mandal in 1973। Male की बात करें तो Gandhian social activist Chandi Prasad Bhatt ने यहाँ पे शुरुआत की थी। उसके बाद महिलाओं ने जो शुरुआत की तो आप तो जानते हैं गौरा देवी की बात ये। लेकिन चिपको आंदोलन सबसे ज्यादा नॉर्थ इंडिया में अगर पूरा का पूरा फैला तो the person who was responsible for this, Sundarlal Bahuguna. इनको हम लोग defender of Himalaya, environmental Gandhi भी कहते हैं, इको एक्टिविस्ट रहे। पूरी जिंदगी उन्होंने लोगों को इन चीज़ों में लगाया कि आप डिस्ट्रक्शन ऑफ फॉरेस्ट कैसे रोकें, हिमालयन माउंटेन का डिग्रेडेशन कैसे रोकें। इसके लिए उन्होंने हुआ क्या देखिए, जब 1973 का प्रोटेस्ट हुआ तो इंदिरा गांधी ने इस चीज़ को ऑब्जर्व किया और जंगल की लकड़ी वहां पे काटने से मना कर दिया। हाँ एग्जैक्टली, चिपको आंदोलन के बाद मना कर दिया उस एरिया में, चमोली में। और जब सुंदरलाल बहुगुणा ने पूरा यहाँ पे एक्टिविटी किया तो इन चीज़ को रिकॉग्नाइज किया। अच्छा नहीं, इंदिरा गांधी ने रिकॉग्नाइज किया, सॉरी 1973 में आ, इंदिरा गांधी ने सुंदरलाल बहुगुणा की एक्टिविटी को रिकॉग्नाइज किया, नॉट राजीव गांधी। और 1980, 1980 तक वहाँ पे 1980 से लेकर 15 साल उस एरिया में जंगल काटना मना कर दिया। Bahuguna, Sunderlal Bahuguna is best remembered for the slogan ecology is the permanent economy, उन्होंने बोला था। अच्छा, बाद में आपने टेहरी डिस्ट्रिक्ट देखा ना अभी थोड़ी देर पहले, एक मिनट तो, तो खोल के तो बैठा हूँ ये पेजेस में शादी ब्याह का, तो कहाँ से काम की चीज़ें दिखेंगी, खुलना भाई। अच्छा खैर, जो आपने देखा था उत्तराखंड, तो वहाँ पे टेहरी डिस्ट्रिक्ट पे देखा था आपने, तो वहाँ पे एक इंडिया का सबसे ऊंचा डैम है, इंडिया का टॉलेस्ट डैम क्या है, भागीरथी रिवर पे बनाया गया है, ये गंगा की ओरिजिन, भागीरथी रिवर पे टेहरी डैम बनाया गया। तो इसके लिए उन्होंने मूवमेंट लड़ा था नाइनटीन एटीज़ में, प्रोटेस्ट किया था, बट टेहरी डैम बन रहा, बन गया, रुका नहीं। चिपको मूवमेंट से इंस्पायर होके कर्नाटक में एक मूवमेंट चला, साउदर्न इंडिया में, कर्नाटक में फॉरेस्ट को रोक, आ, ये मतलब कंजर्व करने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए, इसको एपिको मूवमेंट कहते हैं। ये 1983 की बात थी। यहाँ पे Panduranga Hegde, Panduranga Hegde men women children of Salkani, Salkani नाम की जगह है, वहाँ पे उन्होंने ट्री को हग किया और मूवमेंट किया। Appiko movement is trying to save the Western Ghat by spreading its roots all over South India. ठीक है, सालकनी, कलासा फॉरेस्ट है वहाँ पे कोई सालकनी में। सालकनी कर्नाटका के उत्तर कन्नड़ा डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, नाम ये डिस्ट्रिक्ट का है ना, उत्तर कन्नड़ डिस्ट्रिक्ट, उसमें पड़ता है। चलिए अब नेक्स्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक की बात करते हैं, बायोस्फीयर रिजर्व। बायोस्फीयर तो आप समझते ही हैं, जहाँ पे living organisms and all ecosystem सब कुछ हो मिला जुला के बायोस्फीयर हो गया। अब बायोस्फीयर रिजर्व क्या है? देखिए, अगर हम यूनेस्को की डेफिनेशन सुने तो उसमें सिंपली ये लिखा हुआ है कि बायोस्फीयर रिजर्व क्या है, लर्निंग प्लेसेज हैं जहाँ पे हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में समझते हैं। एग्जैक्टली बायोस्फीयर का रिजर्व का जो बायोस्फीयर रिजर्व का कॉन्सेप्ट है वो पूरा पूरा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल से, सस्टेनेबल डेवलपमेंट से रिलेटेड है। इनफैक्ट 2030 के लिए जो हमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल अचीव करने हैं उनका एक बहुत बड़ा फैक्टर या आयाम या डायमेंशन ये बायोस्फीयर रिजर्व प्रोग्राम ही है, जो कि काफ़ी पहले से चल रहा है। बायोस्फीयर रिजर्व में याद रखिएगा टेरेस्ट्रियल एरिया भी हो सकता है, मरीन भी हो सकता है, कोस्टल इकोसिस्टम भी हो सकता है। और इन साइट पे ये कोशिश की जाती है कि बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी की तो कंजर्वेशन हो ही, साथ ही साथ उस डाइवर्सिटी का सस्टेनेबल यूज हो, बगल के ट्राइबल कम्युनिटी, एग्रीकल्चर कम्युनिटी सबको बेनिफिट हो, तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का हुआ कि नहीं है लर्निंग प्लेस, यही यूनेस्को की डेफिनेशन है। अब देखिए, बायोस्फीयर रिजर्व हमेशा हमेशा जो जुरिस्डिक्शन होती है, जिसका अधिकार होता है बायोस्फीयर रिजर्व पे, वो हमेशा जिस कंट्री के अंदर बायोस्फीयर रिजर्व सिचुएटेड है उसी का होता है। यूनेस्को का काम ये है कि दुनिया भर के कुछ बायोस्फीयर रिजर्व को वो रिकॉग्नाइज करता है, उनको एक नेटवर्क में कनेक्ट करता है। नेटवर्क में कनेक्ट करने का मतलब क्या है?
एक बायोस्फीयर रिजर्व में जो नॉलेज आई वो दूसरे के साथ एक्सचेंज किया, एक में अच्छा प्रोग्राम चला दूसरे को सिखाया। इस तरह से पूरी दुनिया एक world network of biosphere reserve programme में जुड़ गई। यस, बट सारे बायोस्फीयर रिजर्व आपके world network of biosphere reserve में नॉमिनेट हो जाएंगे ऐसा नहीं है। उसके लिए क्राइटेरिया है, हमारी गवर्नमेंट सबमिट करती है और फिर यूनेस्को देखती है। चलिए एनीवे, बायोस्फीयर रिजर्व को कौन नॉमिनेट करेगा? नेशनल गवर्नमेंट, और उसी के जुरिस्डिक्शन के अंदर रहेगी जहां पे वो रिजर्व लोकेटेड है। बायोस्फीयर रिजर्व फिर फाइनली अगर अप्रूवल हो गई तो यूनेस्को का एक इंटर गवर्नमेंटल, मल्टीपल गवर्नमेंट है इसमें सारे जहां जहां पे बायोस्फीयर रिजर्व रिकॉग्नाइज होंगे, इसको बोलते हैं मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम। देख रहे हैं आप, बायोस्फीयर को भी प्रोटेक्ट करना है, मैन को भी प्रोटेक्ट करना है। Man includes here women and men, men both. So man and biosphere programme, MAP programme बोलते हैं। ये यूनेस्को के डायरेक्टर जनरल जो है फाइनली इस पे रिकॉग्निशन की अप्रूवल देते हैं, राइट। और उसके लिए उनकी एक कमेटी है इंटरनेशनल कोऑर्डिनेटिंग काउंसिल, जिसको बोलते हैं man and biosphere international coordination coordinating council, right. फिर आपकी साइट इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज हो जाएगी यूनेस्को से, और उसके बाद आपके जो पूरी नॉलेज शेयरिंग होती है बायोस्फीयर नेटवर्क प्रोग्राम में आ जाओगे। सो मेंबर स्टेट सबमिट करते हैं कि हमारे कौन से साइट को डेजिग्नेशन मिलनी चाहिए, अप्रूवल हो गया तो। तो यही जो मैप प्रोग्राम के अंदर बायोस्फीयर रिजर्व है वही बनाते हैं W N B R, world network of biosphere reserve. ये डायनामिक इंटरेक्टिंग एक नेटवर्क है, जहां जहां एक्सीलेंस की साइट है वो आपस में नॉलेज एक्सचेंज करेंगी, जो नहीं अच्छे से कंजर्व कर रहे उसको सिखाएंगे। पीपल का, नेचर का सस्टेनेबल डेवलपमेंट का इंटीग्रेशन होगा, पार्टिसिपेटरी डायलॉग होगा, नॉलेज शेयरिंग होगा, पॉवर्टी में कमी की जाएगी, ह्यूमन वेलबींग पे ध्यान दिया जाएगा, इनफैक्ट कल्चरल वैल्यूज़ को प्रोटेक्ट किया जाएगा। मान लीजिए बायोस्फीयर रिजर्व में कोई ट्राइबल कम्युनिटी रह रही है, उसके कल्चरल वैल्यूज़ को भी प्रोटेक्ट किया जाएगा, और जो चेंजेज हो रहे क्लाइमेट के हिसाब से उसमें भी फाइट करने में हेल्प मिलेगी। तो किसी न किसी तरह से 2030 का जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट का एजेंडा है, गोल है, उसको फुलफिल करने में हेल्प करेगा। उसके तो मल्टीपल टारगेट में एनिमल वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट करने की बात है, राइट। सो इसीलिए इंटरनेशनल नेटवर्क जो ये पूरा बना है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के लिए है कई कॉन्टेक्स्ट में। World network of biosphere reserve promote करता है साथ ही साथ साउथ साउथ कोऑपरेशन को, नॉर्थ साउथ कोलाबोरेशन को। तो एक यूनिक टूल है इंटरनेशनल कोऑपरेशन का, जिसमें कि बायोस्फीयर रिजर्व प्रोग्राम के थ्रू नॉलेज एक्सचेंज की जाती है। अगर हमारी कंट्री में मान लीजिए कि किसी एरिया को बायोस्फीयर रिजर्व बनना है तो क्या होगा? इसके लिए हमारी कंट्री में Indian national man and biosphere committee है। क्या नाम है? Indian national map committee. Map committee क्यों? क्योंकि वो यूनेस्को से रिलेटेड है। तो Indian national man and biosphere committee ministry of environment forest and climate change के अंदर है। ये देखती है कि क्या हमारे देश में कुछ ऐसे पोटेंशियल साइट हैं जिसको मैं यूनेस्को को भेजूं तो उसकी जो कमेटी है अप्रूव कर देगी। वो पहले बायोस्फीयर रिजर्व बनाएगी, उस गाइडलाइन फॉलो करके पूरा यूनेस्को को, फिर जाके यूनेस्को में सबमिट करेगी। समझ गए?
इसके पहले आइए अब हम लोग देखते हैं कि बायोस्फीयर रिजर्व जो हैं वहाँ पे लोकल कम्युनिटीज़, सारे stake holder planning and management में इन्वॉल्व होते हैं। तो क्या मेन फंक्शन है बायोस्फीयर रिजर्व का? बायोस्फीयर रिजर्व में हम लोग बायोडाइवर्सिटी और कल्चरल डाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट करेंगे, कंजर्व करेंगे, इकोनॉमिक डेवलपमेंट करेंगे, सोशियो कल्चरल कॉन्टेक्स्ट में एनवायरनमेंटली सस्टेनेबल होगा सब कुछ, लॉजिस्टिक्स का सपोर्ट देना हुआ, रिसर्च करना हुआ, मॉनिटरिंग करना हुआ, एजुकेशन आपको घुमाया जाएगा, देखिए बायोस्फीयर रिजर्व कैसा है। Three functions are pursued in the reserves, three main zones. अब यहाँ पे जोन की बात आ गई। याद है थोड़ी देर पहले मैंने प्रोटेक्टेड एरिया भी पढ़ाया था तो बताया था कि एक कोर एरिया है, एक ट्रांजिशन का जोन होता है। तो मैप प्रोग्राम में या कोई सी भी बायोस्फीयर रिजर्व में, चाहे वो मैप में हो या नहीं हो, तो एक कोर एरिया होता है, एक उसके बाहर का एरिया होता है और उसके भी एक बाहर का एरिया होता है। ये जो ग्रीन वाला बीच में देख रहे हैं कोर एरिया है, ये अनडिस्टर्ब्ड होना चाहिए, यहाँ पे लोगों को डिस्टर्ब नहीं करना बिल्कुल। उसके बाद एक बफर जोन होता है, यहाँ पे देख रहे हैं तीन एरिया हो गए। प्रोटेक्टेड एरिया में आपने देखा था कोर और ऊपर का बफर एरिया, यहाँ पे क्या है कोर एरिया ग्रीन वाला, then buffer zone. Buffer zone में कैन यू सी लर्निंग वगैरह दी जा रही है, टेंट वगैरह लगाए जा रहे हैं थोड़े बहुत, इतना चलेगा। और जो ट्रांजिशन जोन है वहाँ पे देखिए हैबिटेशन बढ़ गए, राइट, थोड़े बढ़ गए। तो सबसे अंदर का कोर एरिया बिल्कुल अनडिस्टर्ब, बफर जोन में थोड़ा बहुत चलेगा, जैसे एजुकेशन एंड ट्रेनिंग देनी हो वो चलेगा, थोड़े बहुत एक दो ह्यूमन सेटलमेंट भी चलेंगे, टूरिज्म के लिए टेंट लगा सकते हैं। और जो ट्रांजिशन जोन है वहाँ पे टूरिज्म करिए, घर लगाइए, सब कुछ लगाइए, यही मात्रा जो है बफर जोन से ट्रांजिशन जोन में बढ़ जाती है, राइट। तो तीन जो फंक्शन है बायोस्फीयर रिजर्व के एरिया के वो देखिए, कोर एरिया ये स्ट्रिक्टली प्रोटेक्टेड जोन होता है, वहाँ पे कंजर्वेशन की जाती है लैंडस्केप, इकोसिस्टम, स्पेसीज और जेनेटिक ह्यूमन डाइवर्सिटीज की, ह्यूमन की तो नहीं, सॉरी, ह्यूमन एक्टिविटीज प्रोहिबिटेड होती हैं। कोर, अब देखिए मैंने आपको बोला कि ये कोई अलग से जुरिस्डिक्शन नहीं है, नेशन के अंदर होता है। हमारे नेशन के अंदर तो wild life sanctuary, national park ये होते हैं। तो बायोस्फीयर में क्या होता है? बायोस्फीयर में भी यही होते हैं, national park, wild life sanctuary. तो जनरली जो बायोस्फीयर का कोर एरिया होता है ना, वो कोई ना कोई national park, wild life sanctuary होता है। और इसीलिए आपको सारे बायोस्फीयर रिजर्व अच्छे से पढ़ने चाहिए कि किस बायोस्फीयर रिजर्व में कौन सा नेशनल पार्क आ रहा है, कौन सा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आ रहा है। खैर मैं आगे बायोस्फीयर रिजर्व अलग से भी डिटेल में कराऊंगा मैप के थ्रू, मैप तो अभी छोटा दूंगा एक, बाकी आगे डिटेल भी कराऊंगा। तो national park, wild life sanctuary ही इसके कोर में होते हैं। बफर जोन की बात करें तो कोर एरिया का एडजॉइनिंग होता है, यहाँ पे जो ऐसी एक्टिविटीज कॉम्पेटेबल हैं इकोलॉजी के हिसाब से, दिक्कत नहीं करनी, साइंटिफिक रिसर्च हुआ, मॉनिटरिंग करना हुआ, ट्रेनिंग देना हुआ, एजुकेशन देना हुआ, चलेगा। ट्रांजिशन जोन में क्या है, कम्युनिटी जो है सोशियो कल्चरली एक बॉन्ड बनाती हैं, सस्टेनेबल इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो, ह्यूमन एक्टिविटी चले, लेकिन एनवायरनमेंट को ट्रांजिशन जोन में भी आपको डिस्टर्ब नहीं करना है। अब देखिए इंडिया में टोटल 18 बायोस्फीयर रिजर्व्स हैं, लेकिन ये क्या सारे मैप प्रोग्राम में रिकॉग्नाइज है? नहीं, सारे मैप प्रोग्राम में रिकॉग्नाइज नहीं है। ये बायोस्फीयर रिजर्व इंडिया में जो है नेचुरल हैबिटेट वगैरह को प्रोटेक्ट करने के लिए टोटल 18 है। इनके अंदर वही है, कोर एरिया में national park, animal sanctuary that is wild life sanctuary and all है। एंड इसमें कई बार नेशनल पार्क और अब ये भी होते हैं, रिजर्व फॉरेस्ट वगैरह भी होते हैं और आपके वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज भी होती हैं।
बफर जोन के साथ फाइनली ये इकोनॉमिक बफर जोन की बात करें तो वो इकोनॉमिक यूज़ के लिए थोड़ा बहुत खुला होता है। Protection is granted not only to the flora and fauna, बस ये वाइल्ड स्पीसीज के लिए नहीं प्रोटेक्टेड रीजन में, अगर कोई ह्यूमन कैप यहाँ पे कम्युनिटीज वगैरह भी रह रही हैं उसके रीजन के अराउंड, उनको भी प्रोटेक्शन देनी है, राइट। तो चलिए ये मैप बाद में दिखाऊंगा, अभी देखिए बायोस्फीयर रिजर्व प्रोग्राम। अब ये क्या है? हम्म? जब यूनेस्को का man and biosphere reserve programme चल रहा है तो वो हमारे सारे साइट को तो रिकॉग्नाइज नहीं करेगा। हम चाहते हैं कि हमारी कंट्री में और भी बायोस्फीयर रिजर्व बने, वो नेशनली रिकॉग्नाइज्ड होंगे, इंटरनेशनली नहीं होंगे। World network of biosphere reserve programme में नहीं आएंगे, नेटवर्क में नहीं आएंगे। देन वो यूनेस्को का मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम में नहीं आएंगे। बट हम चाहेंगे ना कि हमारी कंट्री में ज़्यादा से ज़्यादा बायोस्फीयर रिजर्व बने, तो इसके लिए हमारी कंट्री में बायोस्फीयर रिजर्व प्रोग्राम चल रहा है। गाइडलाइंस ये फॉलो करता है यूनेस्को का मैन एंड बायोस्फीयर का प्रोग्राम कहीं, ताकि हमारा जल्दी से जल्दी और रिकॉग्नाइज हो जाए। यूनेस्को का मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम जो है 1971 का प्रोग्राम था, 1971 से चल रहा है। इंडिया इसका सिग्नेटरी है, तो इंडिया भी कोशिश कर रहा है ज़्यादा से ज़्यादा बनाने की। अब हमारी कंट्री के अंदर जो है सेंट्रल गवर्नमेंट एक चला रही है बायोस्फीयर रिजर्व का प्रोग्राम, इसका नाम क्या है? बायोस्फीयर रिजर्व प्रोग्राम हमारी कंट्री का है ना। इसमें हम लोग क्या करते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करती है, अगर किसी एरिया को biosphere reserve programme, biosphere reserve recognise करती है, भले वो यूनेस्को के अंदर हो चाहे नहीं हो रिकॉग्नाइज, अगर नॉर्थ ईस्ट का स्टेट हो तो नाइन्टी इस टू टेन में स्पॉन्सरिंग करेगी, और अगर हिमालयन स्टेट हो तो वहाँ पे भी करेगी नाइनटीन इस टू टेन में, और बाकी स्टेट में सिक्सटी इस टू फोर्टी के रेशियो में सेंट्रली स्पॉन्सर्ड ये स्कीम चलती है, ताकि बायोस्फीयर का मेंटेनेंस, इंप्रूवमेंट, डेवलपमेंट हो सके ज़रूरत जहाँ जहाँ पे है। और स्टेट गवर्नमेंट क्या करती है, उसकी जिम्मेदारी है कि पैसा मिल रहा है इतना, तो एक मैनेजमेंट एक्शन प्लान बनाए और वो जो है central man and biosphere committee जो है उसको अप्रूव कर देगी, उस मैनेजमेंट प्लान के हिसाब से चलना पड़ेगा। ये जो सेंट्रल मैप कमेटी है वही है Indian national man and biosphere reserve committee, ये ministry of environment forest and climate change में है। तो हमारी कंट्री में कितने बायोस्फीयर रिजर्व, हमारी कंट्री में टोटल 18 है, इसमें से 12 जो है वो यूनेस्को के मैप में रिकॉग्नाइज्ड हैं, 6 जो है रिकॉग्नाइज नहीं है। पहले मैं दिखा देता हूँ, ऊपर से चलते हैं क्लॉकवाइज। सबसे पहले देखिए कई जगह के मैप में गलती दिया हुआ था, गलत दिया हुआ रहता है दो जगह पे। एक तो कोल्ड डेजर्ट को वो लोग लद्दाख में दिखा देते हैं, क्यों कोल्ड डेजर्ट यहाँ पे नहीं, हिमाचल प्रदेश में। स्पीति वैली क्या है, तो हिमाचल प्रदेश में लद्दाख के बॉर्डर के पास यहाँ पे सिचुएटेड एक्चुअली, लेकिन हिमाचल प्रदेश में पड़ता है। कोल्ड डेजर्ट नेशनल पार्क भी है, कोल्ड डेजर्ट बायोस्फीयर रिजर्व भी है। डन। एक हिमाचल प्रदेश टॉप पे है, याद रखिएगा। लद्दाख में, जम्मू कश्मीर में कोई बायोस्फीयर रिजर्व नहीं है, ना यूनेस्को का ना नेशनल लेवल का। क्या ये मैप द्वारा रिकॉग्नाइज है cold desert? Can you see, मैंने यहाँ पे मैप नहीं लिखा है, ये रिकॉग्नाइज नहीं है।
नंदा देवी चले आइए, नंदा देवी की पहाड़ियाँ उत्तराखंड में याद भी रहता है हिमालय में। ये man and biosphere reserve programme में मैप यूनेस्को में रिकॉग्नाइज्ड है। उसके बाद हम जाएंगे नॉर्थ ईस्ट में, दो हो गए, उसमें से एक रिकॉग्नाइज एक रिकॉग्नाइज नहीं। याद रखने का मैं बड़ा आसान बता दूंगा। सिक्किम की बात करें तो कंचनजंगा, राइट, ये man and biosphere reserve programme में रिकॉग्नाइज्ड है, सिक्किम में एक हुआ। उसके बाद आप जाइए उसी हिमालय के एरिया में ही चलते रहिए, अरुणाचल प्रदेश में देखिए एक है दिहांग दिबंग, ये रिकॉग्नाइज नहीं है यूनेस्को वाले में। फिर असम में दो बायोस्फीयर रिजर्व हैं, मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और यहाँ पे एकदम अरुणाचल के बॉर्डर के थोड़ा पहले डिब्रू साइखोवा। यहाँ पे भी लोग मैपिंग में जब मैंने इंटरनेट से डाउनलोड किया तो उसको डिब्रू साइखोवा को अरुणाचल में दिखा दिया था, तो ये प्रॉब्लम है। कोल्ड डेजर्ट को लद्दाख में दिखा देते हैं, डिब्रू साइखोवा को अरुणाचल में दिखा देते हैं। डिब्रू साइखोवा बॉर्डर पे है, असम में पड़ता है, तो असम में दो बायोस्फीयर रिजर्व, मानस और डिब्रू साइखोवा, ठीक, इतना हो गया। नॉर्थ ईस्ट में एक और स्टेट जो मेघालय में जो नौकरेक है, Nokrek is also biosphere reserve, now this is recognise under map. Now come to clockwise, आपका सुंदरबन रिकॉग्नाइज्ड है, देन उड़ीसा का सिमलीपाल काफ़ी फेमस, ये रिकॉग्नाइज्ड है। क्लॉकवाइज चल रहे थे तो नीचे आइए, अंडमान में बायोस्फीयर रिजर्व नहीं है, निकोबार में ग्रेट निकोबार जो आइलैंड है दैट वहां पे जो है बायोस्फीयर रिजर्व है, ये भी रिकॉग्नाइज्ड है, ठीक। अब आइए, ये आपको शेषाचलम टाइगर रिजर्व भी पता होगा, पूछा जाता है। एनीवे ये जो है आंध्र प्रदेश का शेषाचलम हिल्स, इसकी अगर बात करें तो ये आंध्र प्रदेश का जो तिरुपति है वहाँ पे पड़ता है, रायलसीमा रीजन में, यहाँ पे आंध्र प्रदेश में पड़ता है शेषाचलम हिल्स। ये जो बायोस्फीयर रिजर्व है ये यूनेस्को में रिकॉग्नाइज नहीं है। Then come to Tamil Nadu, Tamil Nadu का कोस्टल एरिया, मरीन एरिया देख रहे हैं आप, ये है gulf of Mannar marine national park भी है यहाँ पे। गल्फ ऑफ, बोला ना बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर यही wild life sanctuary national park होता है। अभी अभी आपने देखा था ना मानस के बारे में, तो गल्फ मानस का जो पूरा का पूरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वो आता है बायोस्फीयर रिजर्व में। गल्फ ऑफ मन्नार की बात करते हैं, गल्फ ऑफ मन्नार जो है यहाँ पे प्रोटेक्टेड एरिया तो है ही, इसमें 21 छोटे छोटे आइलैंड वगैरह हैं, कोरल रीफ हैं गल्फ ऑफ मन्नार में। ये पूरा का पूरा एरिया जो है यहाँ पे, यहाँ ये पूरा का पूरा एरिया जो है गल्फ ऑफ मन्नार यूनेस्को द्वारा रिकॉग्नाइज्ड भी है। अब आप देख सकते हैं उसके बाद अगस्त्य मलाई, अगस्त्य मलाई को मैंने दोनों में ओवरलैप करा है, यस, केरल तमिलनाडु दोनों में शेयर होता है Agastya Malai. Agastya Malai biosphere reserve UNESCO के मैप में रिकॉग्नाइज्ड है। Then come to Nilgiri, अब नीलगिरी का तो आप समझ सकते हैं, नीलगिरी तो <laughs> तीन में शेयर्ड है, राइट। तो नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व वेस्टर्न घाट में है and it is the largest protected forest area है पूरे तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक तीनों में बॉर्डर शेयर करता है। तीन स्टेट वाला नीलगिरी है, दो स्टेट वाला अगस्त्य मलाई है, ये समझ गए, ये सारी चीजें हो गई। अब ऊपर आइए, ऊपर हम लोग पहले ग्रेट रन ऑफ कच्छ देख लेते हैं। ये रिकॉग्नाइज्ड है मैप में? नहीं, ये गुजरात में हुआ ग्रेट रन ऑफ कच्छ। फिर उसके बाद मध्य प्रदेश में देखिए, मध्य प्रदेश में पचमढ़ी देख रहे हैं आप, ये जो सतपुरा का रेंज है मध्य प्रदेश में वहां पे लोकेटेड है। मध्य प्रदेश में पन्ना देख रहे हैं आप, ये छतरपुर और पन्ना डिस्ट्रिक्ट जो है वहाँ पे सिचुएटेड है मध्य प्रदेश में। यहाँ पे काफ़ी टाइगर रिजर्व फेमस भी रहता है, Panna tiger reserve. Then come to this Achanakmar Amarkantak, ये छत्तीसगढ़ में दिख रहा है आपको, है ना। ये बॉर्डर पे मैंने दिखाया है, ये हल्का सा मध्य प्रदेश में भी शेयर्ड है, मोस्टली छत्तीसगढ़ में, समझ गए। ये जो अचानक अमरकंटक है मैप में है, पन्ना मैप में है, पचमढ़ी भी आप देख सकते हैं मैप में है। तो जब आप ये सारे समझ गए तो फाइनली हम लोग याद कैसे रखें कि कौन सा मैप में है कौन सा मैप में नहीं है। बहुत सिंपल तरीका बताऊंगा मैं आपको, ये कोई नेमोनिक नहीं है, इंटेलिजेंट तरीका है। आप देखिए, कोई चीज़ कम होती है, याद रखिएगा, कोई चीज़ कम होती है, लेस होती है, सूखी होती है, एक ही जैसी चीज़ें हैं, कम होती है, लेस होती है, सूखी जैसी चीज़ें हैं। कोल्ड डेजर्ट, डेजर्ट में भी कमी होती है, राइट। ग्रीन का अपोजिट क्या है, ग्रीनरी का अपोजिट डेजर्ट है, कुछ नहीं होता, रेगिस्तान, तो डेजर्ट कमी हो गई। ग्रेट रन ऑफ कुछ, कुछ है, कच्छ है, हालांकि ये कुछ है, पूरा नहीं है, थोड़ा थोड़ा है, कुछ similar, same meaning almost. I am not saying कि डेजर्ट का सेम मीनिंग होता कुछ, बट डेजर्ट का मतलब भी क्या होता है, सफिशियंट चीजें नहीं होना। कुछ का मतलब क्या होता है, सफिशियंट नहीं होना। ये दोनों मैप में रिकॉग्नाइज नहीं है, राइट। और फिर आप ये शेषाचलम देखिए, शेष, शेष का मतलब क्या होता है, जो बच जाता है रिमाइंडर, वो भी कंप्लीट नहीं होता। सो डेजर्ट कंप्लीट नहीं होता, कुछ कंप्लीट नहीं होता, शेष कंप्लीट नहीं होता। तो ऐसे तीनों नाम जहां पे अभाव है, कमी है, कंप्लीटनेस नहीं है, चाहे वो शेषाचलम हो, चाहे वो कोल्ड डेजर्ट हो, या फिर वो आपका गल्फ ऑफ कुछ हो, कुछ बोल लेते हैं थोड़ी देर के लिए। इसके अलावा अरुणाचल प्रदेश और असम में जो भी बायोस्फीयर रिजर्व है वो मैप में रिकॉग्नाइज नहीं है। यस, दिहांग दिबांग अरुणाचल प्रदेश में रिकॉग्नाइज नहीं है, असम में मानस और डिब्रू सैखोवा रिकॉग्नाइज नहीं है। तो टोटल कितने हो गए, वन टू थ्री इधर, शेष वाले तीन। तो याद रहेगा टोटल 18 बायोस्फीयर रिजर्व है हमारी कंट्री में, उसमें से 12 रिकॉग्नाइज्ड है मैप द्वारा, 6 रिकॉग्नाइज नहीं है। जो रिकॉग्नाइज नहीं है तीन जो है कमी वाले हैं, cold desert, gulf of Kutch और थर्ड वाला क्या, शेषाचलम, शेष। और बाकी तीन कौन से हैं, एक अरुणाचल प्रदेश पूरा का पूरा, उसमें एक है धीरू, ये दिबांग, दिबांग वैली बोलते हैं, दिहांग दिबांग बोलते हैं वो, और असम में जो है मानस और डिब्रू सैखोवा। तो असम और अरुणाचल प्रदेश का कोई भी मैप में रिकॉग्नाइज नहीं है, तीन तो यही हो जाते हैं, बाकी शेष वाले तीन हैं, डेजर्ट, कुछ और शेष। डन।
तो क्या क्राइटेरिया है कि आपको डेजिग्नेशन मिलेगा यूनेस्को के मैप में? आपके साइट में प्रोटेक्टेड एरिया इफेक्टिवली होना चाहिए, प्रोटेक्शन मिनिमली डिस्टर्ब होना चाहिए और कुछ कोर एरिया होना चाहिए जहाँ पे आप नेचर कंजर्वेशन कर रहे हो। दैट मीन्स कि अगर आपने national park wild life sanctuary बनाए हैं बहुत, तो बहुत अच्छा है, right. The core area should be, इसीलिए नीलगिरी और अगस्त्यमलाई बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, बहुत प्रोटेक्टेड एरिया है वहाँ पे। The core area should be of typical biogeographical unit and large enough to sustain viable population. Population वगैरह भी होनी चाहिए, हर मतलब बायोडाइवर्सिटी की हर ट्रॉपिक लेवल के ऑर्गेनिज्म होने चाहिए, वायबल होना चाहिए। And your management authority of the country should be getting involve और cooperating with the local communities also. उनके नॉलेज एक्सपीरियंस वगैरह को देखें, लिंक करें कंजर्वेशन में, सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट कराएं। आपको अच्छा काम करना पड़ेगा, है ना, कोई कंफ्लिक्ट है तो खत्म करना पड़ेगा। And areas which are potential for preservation of traditional tribal और rural modes of living for harmonious. तो ये भी देखना है ट्राइबल कम्युनिटी है कि नहीं, क्या कर रही है। चलिए अब इसी से रिलेटेड एक कॉन्सेप्ट है सेवाइल स्ट्रेटजी। देखिए क्या हुआ था 1995 में स्पेन की एक जगह है सेवाइल, वहां पे इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हुआ बायोस्फीयर को प्रोटेक्ट करने के लिए, और वहां पे एक रिकमेंडेशन आई कि हम लोग बायोस्फीयर रिजर्व को प्रोटेक्ट जब करेंगे तो हम लोग जो एक्शन लेंगे, तो ये चूंकि सिवाइल स्पेन की मीटिंग से निकला था 1995 से, तो हम लोग क्या करेंगे, सिवाइल स्ट्रेटजी करेंगे। और सिवाइल स्ट्रेटजी क्यों लाई गई? क्योंकि यूनाइटेड नेशन का जो कॉन्फ्रेंस हुआ था ना, environment and development, Rio earth summit, UNCED पढ़ा चुका हूँ, रियो डी जेनेरो वाला, वहां पे ही तो कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी निकला था। तो सीबीडी निकला रियो अर्थ समिट से 1992 में। उस सीबीडी को सपोर्ट करने के लिए ये लोग मीटिंग करते हैं स्पेन के सिवाइल में 1995 में, तीन साल बाद, और सिवाइल स्ट्रेटजी लेकर आते हैं बायोस्फीयर रिजर्व को प्रोटेक्ट करने के लिए। अब सिवाइल स्ट्रेटजी पे बेस्ड बाद में एक मैड्रिड एक्शन प्लान आता है, वो भी स्पेन का, इसको 2008 में अडॉप्ट किया जाता है। एक वर्ल्ड कांग्रेस होती है बायोस्फीयर रिजर्व की वहां पे। अब ये मिला जुला के ना सिवाइल स्ट्रेटजी आप पढ़ेंगे तो आपको बहुत क्लियर नहीं होगा, मैंने बताया ना रिसर्चर्स वगैरह जो एनवायरनमेंटलिस्ट हैं प्रोटेक्शन के लिए जानबूझ के टेक्निकल चीज़ें, नई नई चीज़ें यूज़ करते हैं ताकि लोग जागरूक हो सकें। बायोस्फीयर रिजर्व को यहाँ पे प्रोटेक्ट करना है, जनरेट करना है नेचुरल कल्चरल वैल्यू, और इसके लिए साइंटिफिकली करेक्ट, कल्चरली क्रिएटिव और ऑपरेशनली सस्टेनेबल चीज़ें करनी है। World network of biosphere reserve की बात करें, इसको इंप्लीमेंट करना है सेवाइल स्ट्रेटजी के थ्रू। इसका मतलब ये है कि आप इसमें क्या करेंगे, लोगों को कनेक्ट करेंगे, है ना, create greater solidarity among people and nations of the world. And ध्यान ये रखना है कि सेवाइल स्ट्रेटजी कम्युनिटी बेस्ड अप्रोच की बात करता है कि लोग इन्वॉल्व होकर खुद ही चीज़ों को ठीक करें, राइट। लोगों और एनवायरनमेंट के बीच में कनेक्शन की बात करता है, साइंटिफिक रिसर्च भी साथ में होता रहे। तो देख रहे हैं ना वेगनेस थोड़ी सी, बट सेवाइल स्ट्रेटजी किससे रिलेटेड है, बायोस्फीयर रिजर्व से, इतना जाने काफी है। अब चलिए करंट अफेयर में आते हैं। क्या होता है स्टैटिक स्ट्रांग रहने से, ये अब करंट अफेयर का आया हुआ है, लेकिन देखिए इसमें क्या है करंट अफेयर में, मैंने देख रहे हैं आप, मैंने तीन लाइन हाईलाइट किए यहाँ पे, तीन लाइन, और वो तीन लाइन भी बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, बस हाईलाइट कर दी क्योंकि पढ़ाना है।
यूनेस्को ने क्या किया है, फर्स्ट टाइम एक ऐसा बायोस्फीयर रिजर्व डिक्लेयर किया है जो कि फाइव कंट्री में, फाइव कंट्री में सिचुएटेड है बायोस्फीयर रिजर्व, मतलब नेशनल बाउंड्री क्रॉस करके। इसको हम लोग अमेजॉन ऑफ यूरोप कहते हैं। अमेजन नहीं है, अमेजॉन ऑफ यूरोप है। तो क्या है ये देखिए, Austria, Slovenia, Croatia, Hungary, Serbia, नहीं याद रखने की जरूरत है, यूरोप में इतना समझ लें। Austria, Slovenia, Croatia, Hungary, Serbia, ये सारे ईस्टर्न यूरोप की जो कंट्री हैं, यहाँ पे मुरा, द्रावा, दनुबे, दनुबे तो काफ़ी आप जानते हैं, ये रिवर्स फ्लो करती है, उनके कारण काफ़ी बायोडाइवर्सिटी है। इनफैक्ट कॉन्टिनेंटल यूरोप, यूरोप्स का हाईएस्ट डेंसिटी है यहाँ पे वाइट टेल्ड ईगल का। साथ ही साथ कुछ इंडेंजर्ड स्पीसीज जैसे कि little tern, black stork, otter, beaver, ये सारे रहते हैं। कुछ भी याद नहीं रखना है, याद क्या रखना है, यूनेस्को ने फाइव कंट्री का biosphere reserve Amazon of Europe और ईस्टर्न यूरोप की फाइव कंट्रीज में, दैट्स इट, और कुछ नहीं। अब यहाँ पे देखिए इन्होंने जो भी बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में बताया, आप चाहें अगर विश्वास नहीं है तो स्क्रीन को रोकें और पढ़ें, एक एक लाइन मैंने ऊपर पढ़ा दी है, ये डायग्राम भी पढ़ा दिया, एक एक लाइन पढ़ा दी है। This entire thing now is already covered in the static. तो नेक्स्ट करंट अफेयर देखते हैं फिर। नेक्स्ट करंट अफेयर यूनेस्को से रिलेटेड है और यूनेस्को के कंजर्वेशन एक्टिविटी से रिलेटेड है, इसलिए मैंने यहाँ पे इंक्लूड किया। लेकिन जैसे ही मैं ये कंजर्वेशन एक्टिविटी पढ़ाऊंगा तो उसके आगे नेक्स्ट मैं आपको यूनेस्को का जो हेरिटेज लिस्ट होता है उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी दूंगा, बाकी आर्ट एंड कल्चर में आता है वो। एनीवे पहले ये कवर करिए। देखिए ये एक्चुअली वर्ल्ड हेरिटेज फॉरेस्ट क्यों न्यूज़ में है, क्योंकि इसके लिए एक रिपोर्ट आई थी। ये रिपोर्ट कैसे आई, यूनेस्को का खुद का एक वर्ल्ड रिसोर्सेज इंस्टीट्यूट है, डब्ल्यू आर आई बोलते हैं। क्या है, W R I, world resources institute, UNESCO की बॉडी है। साथ international union for conservation of nature I U C N. I U C N से क्यों कोलैबोरेट करना पड़ा, क्योंकि यूनेस्को का काम बहुत ज़्यादा, चलिए एजुकेशन वगैरह सब कुछ चीज़ों में इन्वॉल्व है यूनेस्को, तो जब बायोडाइवर्सिटी के कंजर्वेशन की रिपोर्ट वगैरह बनानी हुई तो आई यू सी एन काफ़ी हेल्प कर सकता है, राइट। तो दोनों ने कोलैबोरेट कर लिया, आई यू सी एन ने और यूनेस्को के वर्ल्ड रिसोर्स इंस्टीट्यूट ने खास करके, और एक रिपोर्ट निकाली। फर्स्ट टाइम ऐसी रिपोर्ट आई, उन्होंने साइंटिफिक असेसमेंट किया पूरे ग्लोबल लेवल पे कि जो दुनिया भर के यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स होती हैं, यूनेस्को की रिकॉग्नाइज वर्ल्ड हेरिटेज साइट होती हैं, उस वर्ल्ड हेरिटेज साइट में नेचुरल साइट्स भी इंक्लूड होती हैं या मिक्स साइट भी होती हैं। तो जो नेचुरल या मिक्स साइट है तो उसमें कई सारे फॉरेस्ट हैं, तो उन फॉरेस्ट में कार्बन निकल रहा है कि स्टोर हो रहा है कि एमिशन हो रहा है, इसकी स्टडी आई यू सी एन ने कर दी। तो W R I of UNESCO and I U C N ने मिलके यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर जो फॉरेस्ट थे उनके कार्बन के लेवल क्या है, एमिशन क्या हो रहा है, सिक्वेस्ट्रेशन कितना हो रहा है, इसकी रिपोर्ट फर्स्ट टाइम निकली साइंटिफिक असेसमेंट। इस रिपोर्ट की की फाइंडिंग में ये देखी कि 20 इयर्स में अच्छे खासे फॉरेस्ट लूज हो चुके हैं इस वर्ल्ड हेरिटेज साइट में। यूनेस्को के ऐसे 10 वर्ल्ड हेरिटेज साइट हैं जहां पे जो कार्बन अमिट, एमिट ज़्यादा हुआ है, अब्जॉर्ब कम हुआ है। और दो जो मोस्ट वाइड स्प्रेड कंसर्न है, climate change associated with severe weather, ये थोड़े थोड़े कभी कभी कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन बन जाते हैं। यहाँ पे देखिए जैसे शिफ्टिंग, हैबिटेट शिफ्टिंग वगैरह से भी दिक्कत आई, land use pressure associated with human activities, लकड़ी काटना से लेके जंगल जलाना सब कुछ हो सकता है इसमें। हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये है, मैं पहले वाले को डिलीट ही कर देता हूँ, नहीं तो आप पढ़ने लगेंगे, टाइम कम है। हम्म। इन हाईलाइट की आपको कोई ज़रूरत नहीं है एक्चुअली में, ठीक ना। आपको एक चीज़ यहाँ पे देखिए, most of the world heritage forest carbon is stored in tropical side. तो ट्रॉपिकल एरिया में सबसे ज़्यादा ऐसे फॉरेस्ट हैं। हाँ, मेन रिपोर्ट में है कि इंडिया के सुंदरबन नेशनल पार्क की बात की गई है। This is among five sites that have the highest blue carbon stocks globally. तो ब्लू कार्बन स्टॉक क्या होता है ये जानना है। यूनेस्को ने बोला रिपोर्ट में कि सुंदरबन नेशनल पार्क जो है, तो सुंदरबन क्या है, world network of biosphere reserve में ही है। तो सुंदरबन नेशनल पार्क जो है दुनिया की पाँच टॉप की साइट्स हैं जो ब्लू कार्बन के स्टॉक में, तो वहां पे टॉप में है, one of the five. Blue carbon organic carbon है, mainly obtained from decaying plant leaf. Plant सड़ जाए, वुड सड़ जाए, रूट डिके हो जाए, एनिमल मर के सड़ जाए, इससे जो कोस्टल एरिया और मरीन इकोसिस्टम में, जबकि सारी चीज़ें तो ऑर्गेनिक कार्बन, सारा कार्बन तो ये मरेंगे ये एनिमल प्लांट, तो ऑर्गेनिक कार्बन ही बनेगा ना। वो ऑर्गेनिक कार्बन कोस्टल एरिया में, मरीन एरिया में चला गया सुंदरबन से। इस कार्बन को ब्लू कार्बन कहते हैं। ब्लू कार्बन इकोसिस्टम में साथ ही साथ सी ग्रास मिडोज भी होते हैं। सी ग्रास क्या होते हैं? समुद्र में जो घासें होती हैं। टाइडल मार्शेज होते हैं, टाइडल एरिया में जो मार्श लैंड होता है वहाँ पे कुछ प्लांट वगैरह हैं। देन मैंग्रोव्स भी होते हैं। तो आप समझ गए ब्लू कार्बन क्या है? समुद्री कार्बन, अच्छा वाला, प्लांट वगैरह के कारण सड़ने गलने से जो ऑर्गेनिक कार्बन गया समुद्र में, कोस्टल एरिया में, उसको ब्लू कार्बन कहते हैं। तो सुंदरबन तो है ही पूरा का पूरा मैनग्रोव फॉरेस्ट है वहां पे, तो वो ब्लू कार्बन के स्टॉक में टॉप फाइव में है। जब हम लोग ये पढ़ ही रहे हैं कि यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट नेचुरल वाले भी होती हैं और वहाँ पे रिपोर्ट आई, तो ये देखिए कि यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स क्या होती हैं। देखिए इसके पहले एक कन्वेंशन है इसके पीछे, that convention is convention concerning protection of the world cultural, देखिए cultural and natural heritage also. UNESCO ने एक कन्वेंशन अडॉप्ट किया था 1972 में, protection of the world cultural and natural heritage heritage. जो साइट रिकॉग्नाइज होती है वहाँ पे टूरिज्म बढ़ेगा, वहाँ पे यूनेस्को सपोर्ट करेगा। तो यूनेस्को ने क्या किया था, वर्ल्ड हेरिटेज कन्वेंशन शॉर्ट में बोलते हैं, एक इंटरनेशनल ट्रीटी थी 1972 में किया था, इंडिया इसमें है पार्ट, ठीक। अब वर्ल्ड हेरिटेज साइट यूनेस्को के हिसाब से ऐसे साइट हैं, अगर आप टेक्निकल डेफिनेशन सुने तो यूनेस्को का जो वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट है उसमें है, बट जानना यह है कि जो साइट जिनकी आउटस्टैंडिंग यूनिवर्सल वैल्यू है concerning the protection of the world, या तो कल्चरल की बात करें तो कल्चरल में एंशिएंट मॉन्यूमेंट आ जाएंगे, म्यूजियम आ जाएगा, या नेचुरल साइट भी है, बायोडाइवर्सिटी का है, जियोलॉजिकल हेरिटेज है, जियोलॉजिकल पुराना हिस्ट्री है। इंडिया में क्या कोई जियोलॉजिकल वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, हेरिटेज साइट है? नहीं, इंडिया में कोई भी जियोलॉजिकल वर्ल्ड हेरिटेज साइट अभी रिकॉग्नाइज नहीं हुआ है। तो इसके लिए एक और कैटेगरी है, मिक्स्ड भी होती है, जो कि नेचुरल भी है और साथ ही साथ साथ ही साथ कुछ उसका एंशिएंट वैल्यू भी है।
तो मतलब कल्चरल और नेचुरल दोनों हो गया तो वो मिक्स हो गया, जैसे कंचनजंगा है। तो वर्ल्ड में कल्चर के लेवल पे, नेचुरल लेवल पे डिफरेंट कारणों से यूनेस्को, अगर नेचुरल की बात करें तो बायोडाइवर्सिटी या जियोलॉजिकल हेरिटेज के आधार, जियोलॉजिकल हेरिटेज के आधार पे इंडिया में कोई वर्ल्ड हेरिटेज साइट नहीं है, नेचुरल के आधार पे है, मिक्स है। तो इसके लिए यूनेस्को ने टेन क्राइटेरिया बनाए हैं। अब ये जो नॉमिनेटेड साइट चाहे कल्चरल हो चाहे natural, must be of outstanding value and top ten criteria में अगर एक क्राइटेरिया भी जो है टेन क्राइटेरिया मीट कर रहे हैं तो आपका काम हो जाएगा, आप रिकॉग्नाइज हो जाएंगे। और अगर खास करके अलग से हम लोग चूंकि बायोडाइवर्सिटी पढ़ रहे हैं तो नेचुरल हेरिटेज साइट की बात करें तो those sites are restricted to those natural areas जहां पे एक एग्जाम्पल मिलता है अर्थ का रिकॉर्ड ऑफ लाइफ का, मतलब पूरा इवोल्यूशनरी हिस्ट्री पता चल रही है, जियोलॉजिकल प्रोसेस पता चल रहा है, या वहाँ की इकोलॉजी या बायोलॉजी ऐसी चल रही है जिससे कि अर्थ के इवोल्यूशन का पता चल रहा है, मतलब इवोल्यूशनरी प्रोसेस से चल रहे हैं, किसी का एक्सटेंशन नहीं हो रहा और हो भी रहा तो नई चीज़ें आ रही हैं। यहाँ पे ऐसी नेचुरल फेनोमेनन हो जो कि काफ़ी रेयर हैं, यूनिक हैं, सुपरलेटिव हैं, आउटस्टैंडिंग हैं, या फिर यहाँ पे जो हैबिटेट हैं रेयर इंडेंजर्ड एनिमल या प्लांट स्पेसीज के हैं, एक्सेप्शनल बायोडाइवर्सिटी, तो ऐसे कुछ क्राइटेरिया हैं। और ये सारी चीज़ों के पीछे यूनेस्को का वर्ल्ड हेरिटेज कन्वेंशन 1972 है। इस हेरिटेज कन्वेंशन के हिसाब से दुनिया में 110 से ज़्यादा साइट्स जो हैं, 110 कंट्रीज में जो है ये साइट सिचुएटेड है, उससे भी ज़्यादा। और अगर बात करें तो अर्थ के सरफेस का वन परसेंट और सी का भी, ओशन के भी सरफेस का 0.6 परसेंट कवर करते हैं। अब इंडिया की बात करें तो इंडिया में टोटल 40 वर्ल्ड हेरिटेज साइट हैं, इसमें से 32 तो कल्चरल हैं बट सेवन नेचुरल भी हैं। और यही नेचुरल वाले में इंडिया के forest, I am not talking about UNESCO man and biosphere reserve programme, वो अलग है, वो अलग है, याद रखिएगा, UNESCO man and biosphere reserve programme. ये नेचुरल वाला अलग है, ये यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट है, वो man and biosphere reserve programme अलग है, मैप, दोनों अलग अलग चीजें हैं। तो 32 cultural, 7 natural, 1 mix site India में टोटल 40 है। 32 कल्चरल, 7 जोड़ दीजिए 39 हो गया, एक मिक्स है। तो चलिए देखते हैं कौन कौन सा है। कितनी साइट की बात की मैंने, 7 नेचुरल की बात की, एक मिक्स की बात की। अभी थोड़ी देर पहले आपने पढ़ा था ग्रेट हिमालयन, ये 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 आपने कोल्ड डेजर्ट पढ़ा था ना, sorry, great Himalayan national park conservation area, ये जो पूरा का पूरा ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क है ये हिमाचल प्रदेश में है, ये यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में एज ए नेचुरल साइट आता है। ने नंदा देवी अभी अभी आपने पढ़ा था, नंदा देवी और साथ ही साथ valley of flower national park, ये दोनों जो उत्तराखंड में है साथ साथ में एक साथ में यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में आता, तो दो हो गए नेचुरल, राइट। अगर उसके बाद दो के बाद मैं थोड़ा इधर आ जाता हूँ, राजस्थान का जो आप जानते हैं ये भरतपुर में केवलादेव नेशनल पार्क, ये भी नेचुरल साइट है, तीन हो गए। थोड़ा साउथ में आइए, साउथ में आपको कुछ नहीं दिख रहा होगा, राइट। अगर बात करें सुंदरबन की तो सुंदरबन चार हो गया, ये भी रिकॉग्नाइज्ड है वर्ल्ड हेरिटेज साइट में नेचुरल। अगर हम असम के काजीरंगा की बात करें राइनो वाला, तो ये भी रिकॉग्नाइज है, पांच हो गए, राइट।
मज़ेदार बात, ये पूरा का पूरा जो वेस्टर्न घाट देख रहे हैं that is also a natural site. यहाँ पे आपको देख के शायद रेड से नहीं लिखा इसलिए नहीं पता चलेगा, बट पूरा का पूरा वेस्टर्न घाट भी नेचुरल साइट है। तो अगर मैं थोड़ी देर के लिए मार्क करूँ जो मैं बाद में डिलीट कर दूंगा, तो सबसे पहले हमने हिमाचल प्रदेश से शुरुआत की थी, Great Himalayan National Park conservation area, क्या है ये? नेचुरल है। Nanda Devi and Valley of Flower National Park, दूसरा ये क्या है? नेचुरल है। केवलादेव नेशनल पार्क नेचुरल है, तीन हो गए। वेस्टर्न घाट नेचुरल है, चार हो गए। साउथ में और कुछ नहीं है। वेस्ट बंगाल के सुंदरबन में चले आइए, पाँच, ये भी नेचुरल है। काजीरंगा आपको पढ़ाया, छः, ये भी नेचुरल है। देन मानस असम वाला सात, ये भी नेचुरल है। अब थर्टी टू कितने थे? थर्टी टू क्या थे? कल्चरल थे, राइट। नेचुरल कितने थे? सेवन थे, सेवन कंप्लीट हो गए। और एक क्या था? मिक्स्ड था। कंचनजंगा नेशनल पार्क जो है वो मिक्स कैटेगरी का यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, नेचुरल भी है कल्चरल भी है। Got this? आज के लेक्चर में अभी तक ही काफ़ी कुछ कवर हो गया है, है ना। चलिए अब मैं आपको यूनाइटेड नेशंस के डिफरेंट एक्टिविटीज़ Biodiversity के लिए छोटे-छोटे एक्टिविटीज़ सारे की लिस्ट पढ़ाता हूँ। इसमें से कुछ से तो डायरेक्ट क्वेश्चन आ चुका है, कभी भी आ भी सकता है। और topic number one, United Nations strategic plan for forest 2017 से 2013। किसका है? यूनाइटेड नेशन का एक स्ट्रेटजिक प्लान है दुनिया भर के फॉरेस्ट के लिए। 17 से 13 में 30 की बात है, तो कब लॉन्च हुआ होगा? ऑब्वियसली 17 में। यूनाइटेड नेशन का फोरम हुआ था एक, यूएन फोरम ऑन फॉरेस्ट 2017, वहाँ पे ये प्रिपेयर किया गया था। बाद में यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली ने इसको अडॉप्ट किया था। अब इसमें कितने गोल हैं, कितने टारगेट है, ये नहीं जानने हैं, बट 2030 तक करना है। आपको क्या जानना है? आपको जानना है कि वॉलंटरी है, यूनिवर्सल है। इसमें ओवरऑल वर्ल्ड के एरिया में फॉरेस्ट जो है वो इंक्रीज करना है। फॉरेस्ट का एरिया कितना? Three percent world wide, right. अब देखते हैं फॉरेस्ट का वर्ल्ड के लेवल पे भी चलता है पूरा मेजरमेंट। थ्री परसेंट वर्ल्ड वाइड 2030 तक, आसान भी है, 33 ये याद रखना है थोड़ा सा। बाकी ये याद रखना है कि यूनाइटेड नेशन का एक ऐसा प्रोग्राम चल रहा है और वॉलंटरी है, दैट्स इट। फिर आया decade on ecosystem restoration. Decade मतलब दशक, उसके अंदर अभी हम चल रहे हैं। ये यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली ने प्रोक्लेम किया था 2021 से 30 को हम लोग क्या बोलेंगे? डिकेड ऑन इकोसिस्टम रेस्टोरेशन करेंगे। यूनाइटेड नेशन का तो पता नहीं क्या क्या के डिकेड बना रहा है, मैनग्रोव का डिकेड, फॉरेस्ट का डिकेड, अभिनव का डिकेड, कॉरिडोर का डिकेड, सबका डिकेड करा देगा ये। डिकेड ऑन इकोसिस्टम रेस्टोरेशन 2021 से 2030, decade on ecosystem restoration declare कर दिया, ठीक। अब इसमें रेस्टोरेशन में यूनाइटेड नेशन डायरेक्टली तो काम नहीं कर सकता, लेकिन इसकी जो ऑर्गेनाइजेशन है वो काम करेंगी। तो United Nation Environment Programme and Food and Agriculture Organisation जो है ये साथ मिलकर काम करेंगे इकोसिस्टम के रेस्टोरेशन के लिए। इसके लिए जो वर्क किया गया, किया जाएगा उससे कई सारे इंटरनेशनल अग्रीमेंट की फुलफिलमेंट होगी, जैसे कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट का एजेंडा है 2030 तक का, उसमें हेल्प मिलेगी। आपको पढ़ाया था ना कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी में आगे जाके आईची टारगेट वगैरह की बात है।
इसको हेल्प मिलेगी। UNF triple C climate change वाला, उसमें भी हेल्प मिलेगी। पेरिस अग्रीमेंट क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड है, उसमें हेल्प मिलेगी। United Nation Convention to Combat Desertification जो रियो से निकला था, उसमें भी हेल्प मिलेगी। उसी के अंदर आता है लैंड डिग्रेडेशन न्यूट्रलिटी की, लैंड का डिग्रेडेशन पे न्यूट्रल कंडीशन बन जाए, उसमें हेल्प मिलेगी। रामसर कन्वेंशन वेटलैंड वाला, उसमें भी हेल्प मिलेगी। Then Global Partnership on Forest and Landscape Restoration, ये जो चीज़ देख रहे हैं आप G P F L R, इसको पढ़ेंगे हम लोग। Global Partnership on Forest Land Restoration, इसको भी देखेंगे, इसमें हेल्प मिलेगी। Then Global Restoration Council and UN Strategic Plan भी चल रहा है फॉरेस्ट का, सब में हेल्प मिलेगी। बस मैंने ऑर्गेनाइजेशन और एक्टिविटीज़ के नाम बता दिए ताकि दिमाग में चीज़ें बस जाएं। यहाँ जो मैंने नाम लिया ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी नहीं, Global Partnership on Forest Landscape Restoration, ये हम यहाँ पे पढ़ेंगे। उसके पहले बायोडाइवर्सिटी फाइनेंस इनिशिएटिव पढ़िए, ये यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम ने लॉन्च किया था। अब यही आपको याद रखना है कि Biodiversity Finance Initiative is a programme by, finance भी बोलते हैं फाइनेंस भी बोलते हैं, दोनों सही है, है ना। प्यार भी बोलते हैं मोहब्बत भी बोलते हैं, दोनों सही है। कंधा भी बोलते हैं और दिल का बोझ भी बोलते हैं, दोनों सही है। खैर, लॉन्च किया था यूएनडीपी ने 2012 में। मेरे को एक बात बताइए, ये लेक्चर देखने के बाद आपको आत्मा में एक अलग तरह की वो नहीं आती, चिंगारी नहीं जलती कि अरे बाप रे इतना नॉलेज आया, कनेक्ट होके आया? तो आपको कहीं ऐसा तो नहीं कि आपको मतलब लगता है अंदर से कि ओ my God कितना कुछ सीख लिया, हम्म, पहले तो कुछ आता ही नहीं था। चलिए कोई बात नहीं, आ रही है ऐसी फीलिंग तो अच्छी बात है, लेकिन ज़्यादा भी तेज़ मत बनिए, राइट। तेज़ पत्ता का अदरवाइज मसाला में बहुत उपयोग होता है, तो इसलिए बच के रहिए। पढ़ाते पढ़ाते दिमाग पे असर पड़ गया मुझे लग रहा है। चलिए आगे काम किया जाए। So it helps in implementing the National Biodiversity Action Plan NBAP, समझ गए ना, जो यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम है। अरे बीच बीच में लेना पड़ता है ब्रेक भाई, नहीं तो इंसान उल्टा पागल हो जाएगा। बायोडाइवर्सिटी फाइनेंस इनिशिएटिव बायोफिन, तो इसको लॉन्च किया था यूएनडीपी ने 2012 में। अब इसका काम क्या है, बायोडाइवर्सिटी में जितना भी फाइनेंस में इशू आ रहा है नेशनल लेवल पे डिफरेंट कंट्री को, उसको फुलफिल करने की कोशिश करेगा। और ये National Biodiversity Action Plan NBAP उसमें हेल्प करेगा, making progress towards achieving national biodiversity target में हेल्प करेगा। Biofin in India is hosted by, हमारी कंट्री में अगर बायोफिन की बात करें तो हमारे नेशनल लेवल पे भी तो हेल्प करेगा ना। तो इसके लिए जो नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी, हम आगे पढ़ेंगे नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी, ठीक है, चिंता मत करिए, आने वाला है कानून biodiversity act. So National Biodiversity Authority NBA जो है हमारी कंट्री में Ministry of Environment Forest and Climate Change के अंदर जो आती है, वो कोऑर्डिनेट करती है इंटरनेशनल लेवल के बायोफिन को इंडिया में, working with relevant state biodiversity boards. तो नेशनल लेवल पे क्या है, National Biodiversity Authority. State level पे क्या होता है, state biodiversity boards with technical assistant from assistance from Wildlife Institute of India, पढ़ चुके नहीं है Wildlife Institute of India पहले। साथ ही साथ National Institute for Public Finance and Policy. तो समझ के मिला जुला के बायोडाइवर्सिटी फाइनेंस इनिशिएटिव यूएनडीपी का प्रोग्राम है, Biodiversity के नेशनल एक्शन प्लान की फंडिंग के गैप को कम करता है। इंडिया पैसे सोखने के लिए, से पैसे लेने के लिए इंडिया ने भी अपना बनाया है अथॉरिटी, नेशनल Biodiversity अथॉरिटी, जो कि ministry of environment forest and climate change, और वो कोऑर्डिनेट करता है किसके साथ, स्टेट की बायोडाइवर्सिटी बोर्ड के साथ। ये बोर्ड और अथॉरिटी आपको बायोडाइवर्सिटी एक्ट में ज़्यादा समझ में आएगी। खैर, ऊपर मैंने बात की थी कि जो यूनाइटेड नेशन का इकोसिस्टम रेस्टोरेशन का डिकेड है उसमें हेल्प मिलेगी global partnership on forest landscape restoration में। तो ये क्या है, ये ग्लोबल नेटवर्क है आईयूसीएन का, ओके। इसमें दुनिया भर के एनजीओ, गवर्नमेंट, कम्युनिटी सारे को साथ में लाना है और एक कॉमन गोल रखना है कि वर्ल्ड का जो लॉस्ट एंड डिग्रेडेड फॉरेस्ट है उसको हमको रिस्टोर करना है फिर से, राइट। ये क्यों है, ये क्यों है global partnership on forest landscape and restoration क्यों है? ये एड्रेस करता है बॉन चैलेंज को। अब बॉन चैलेंज क्या है वो आगे देखेंगे, ठीक ना। बॉन चैलेंज में ये है कि दुनिया भर के 150 million hectares of forest deforested जो एरिया है, डिग्रेडेड लैंड जो है, उनको सही करना है, फॉरेस्ट लगाने फिर से। रिस्टोर का मतलब ये होता है कि 150 मिलियन हेक्टेयर जो डिफॉरेस्टेड हो गए, डिग्रेडेड लैंड हो गया, उसको फिर से फॉरेस्टेशन करना है। बॉन चैलेंज 2020 का पहले टारगेट था, कितने का, 150 मिलियन का। फिर बाद में इस टारगेट को 350 मिलियन हेक्टेयर किया गया कि 2030 तक बॉन चैलेंज के अंदर। चलिए बॉन चैलेंज आगे पढ़ेंगे, लेकिन बॉन चैलेंज का पहला टारगेट था 150 मिलियन हेक्टेयर 2020 तक, 20 तो क्रॉस हो गया। तो अब टारगेट है कि 2030 तक दुनिया भर में डिफॉरेस्टेड और डिग्रेडेड लैंड पे जंगल लगाएंगे, कितने पे, 350 मिलियन हेक्टेयर पे। क्या ये याद रखना है? Yes, you should be remembering. Question आ चुका है एक बार, मिस सिमिलर, एग्जैक्टली तो नहीं आया था वर्बाटिम, बट ठीक है, मतलब you should be knowing that 350 million hectare target है 2030 तक किसका, बॉन चैलेंज का। तो बॉन चैलेंज का चूंकि टारगेट है, उस टारगेट को फुलफिल करने में ग्लोबल पार्टनरशिप हेल्प करेगा आईयूसीएन वाला, उसका भी तो काम है लैंडस्केप रिस्टोरेशन। आपने ऊपर पढ़ा global partnership on forest and landscape restoration, अब पढ़िए फॉरेस्ट लैंडस्केप रिस्टोरेशन, इसमें भी आईयूसीएन है, लेकिन साथ में world wide fund for nature W W F भी है। ये दोनों ने टर्म क्वाइन किया था एफ एल आर 2000 में। एफ एल आर एक प्लान्ड प्रोसेस है, इकोलॉजिकल इंटीग्रिटी रखनी है, ह्यूमन वेलबींग बचाना है, डिफॉरेस्टेड और डिग्रेडेड लैंडस्केप को ठीक करना है। F L R site based नहीं है, लार्ज एरिया में जहाँ पे बहुत चीज़ें एक बार में कंजर्व हो सकें, सब पे फोकस करती है। एफ एल आर उतना इंपॉर्टेंट नहीं है ना। अब यहाँ पे आप एक बार बॉन चैलेंज देखें, उसके पहले मैं आपको वर्ल्ड फॉरेस्ट्री कांग्रेस के बारे में बताता हूँ। World forestry congress South Korea के सियोल में हुई थी, तो वहां से जो डिक्लेरेशन निकला वर्ल्ड फॉरेस्ट्री कॉन्फ्रेंस से, उसको सियोल डिक्लेरेशन कहते हैं। अब ये कब हुआ था वर्ल्ड फॉरेस्ट्री कॉन्फ्रेंस कांग्रेस? भैया मई 2022 में हुआ था, करंट अफेयर से डाला है, ठीक है, आपको पता नहीं चल रहा है, करंट अफेयर साथ में कवर हो रहा है आपका। World forestry congress Seoul declaration, fifteenth world forestry congress जो हुई थी वो सियोल में हुई थी 2022 में।
साउथ कोरिया में, है ना। साउथ कोरिया का जो कोरिया फॉरेस्ट सर्विस और साथ ही साथ फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने इसको ऑर्गेनाइज कराया था। ये सेकेंड वर्ल्ड फॉरेस्ट्री कांग्रेस है जो कि एशिया में हुई है। पहला एशिया में किसी ने होस्ट किया था तो इंडोनेशिया ने किया था 1978 में। बताइए 1978 के बाद फर्स्ट टाइम किसी एशियन कंट्री ने वर्ल्ड फॉरेस्ट्री कांग्रेस को होस्ट किया। सियोल डिक्लेरेशन निकली, तो इंपॉर्टेंट है कि नहीं? इसका थीम है building a green healthy and resilient future with forest. Forest forest पढ़ा रहा हूँ ना, तो वर्ल्ड फॉरेस्ट्री कांग्रेस जो हुई उसमें लार्ज गैदरिंग आए, वर्ल्ड के फॉरेस्ट्री सेक्टर के सारे लोग आए, है ना। हर छः साल में ये 1926 से होती रही है। कौन कराता है? फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, उसी ने तो कोऑर्डिनेट किया है इंडो ये सियोल की, कोरिया की फॉरेस्ट्री सर्विस से। तो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन कराता है और गवर्नमेंट जो होती है होस्ट कंट्री की उसको होस्ट करती है, जैसे साउथ कोरिया ने किया। नॉलेज और एक्सपीरियंस शेयर करते हैं। यहाँ से जो सियोल डिक्लेरेशन निकला, उन्होंने बोला कि हम धीरे धीरे एक सर्कुलर बायो इकोनॉमी की तरफ जाएं। सर्कुलर बायो इकोनॉमी क्या होती है? जो बिल्डिंग ब्लॉक है मटेरियल के, केमिकल एनर्जी, ये सारे जो है रिन्यूएबल बायोलॉजिकल सोर्सेज से आने चाहिए और रिन्यूएबल को हम फिर से रिन्यू करते रहें, जैसे फॉरेस्ट वगैरह। इससे क्लाइमेट न्यूट्रलिटी हो सकेगी, है ना, क्लाइमेट डिग्रेडेशन नहीं होगा। अब पढ़िए बॉन चैलेंज। बॉन चैलेंज की शुरुआत जो है जर्मनी ने की थी और उसकी हेल्प कर रहा था आईयूसीएन। जर्मनी में ही तो प्लेस है बॉन। बॉन नाम की जगह जर्मनी 2011 में जर्मनी की गवर्नमेंट और आईयूसीएन, बट साथ साथ में global partnership on forest landscape restoration. आप समझ गए ना क्यों बॉन बाद में पढ़ाया? जर्मनी की गवर्नमेंट एक साइड, आईयूसीएन एक साइड और global partnership on forest and landscape restoration GPFLR, ये सबने पार्टिसिपेट किया और बोला कि हम लोग फॉरेस्ट बचाएंगे। मैंने बोला ना बॉन चैलेंज की जो टारगेट है उसको फुलफिल करता है जीपीएफएलआर। ये वाला, ये देखिए GPFLR response directly to Bonn challenge, तो साथ मिलके काम करते हैं ये। पहला टारगेट क्या था? 150 मिलियन हेक्टेयर हम लोग डिग्रेडेड और डिफॉरेस्टेड लैंड को कंजर्व कर देंगे फिर से 2020 तक। इसको हमने बढ़ाया 350 मिलियन हेक्टेयर 2030 तक। अब इंपॉर्टेंट ये है कि 350 मिलियन हेक्टेयर का टारगेट कब आया था, और वो डायरेक्ट क्वेश्चन है UPSC का, New York declaration on forest, India part है कि नहीं है, डायरेक्ट है और लोगों को टफ लगा था, आपको नहीं लगेगा, खैर दोबारा पूछा भी नहीं जाएगा। 350 मिलियन हेक्टेयर 2030 का जो एक्सटेंशन था 150 से, ये वॉलंटरी था पहले, UPSC ने ये भी टर्म डाला था, क्या ये वॉलंटरी है? It was voluntary, non binding New York declaration on forest. New York declaration मतलब क्या? हम्म? न्यूयॉर्क में हुआ होगा। न्यूयॉर्क में क्यों हुआ था? यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल ने, आपको ये याद होना चाहिए कि जो पेरिस क्लाइमेट की डील थी बहुत बड़ी डील थी, वो कब होनी थी? 2015 में। तो उसकी तैयारी के लिए यूनाइटेड जनरल के सेक्रेटरी यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल ने एक पर्सनल मीटिंग बुलाई थी सारे कंट्रीज की। That meeting is known as Climate summit, United Nation secretary general climate summit, ये समिट जो हुआ था 24 में, ये 2014 में हुआ था। क्यों? क्योंकि 15 में कॉप 21 होना था। इसी यूनाइटेड नेशन सेक्रेटरी जनरल के क्लाइमेट ये समिट के दौरान 2014 में ये जो है न्यूयॉर्क में हो रहा था, तो New York declaration on forest आया, वॉलंटरी नॉन बाइंडिंग, और बोला गया कि बॉन चैलेंज को जो जर्मनी, आईयूसीएन और जीपीएफएलआर ने लॉन्च किया था 350 मिलियन कर देंगे 2030 तक। अब ये जब ये वॉलंटरी था तो इंडिया से बोला गया कि आप साइन करना चाहोगे, इंडिया ने बोला नहीं। क्यों? क्योंकि ये लोग क्या कर रहे थे ना, ये लोग बोल रहे थे कि फॉरेस्ट को कंजर्व करना है, इसके लिए इंडस्ट्री डेवलपमेंट वगैरह नहीं करेंगे। तो इंडिया का तो अभी <laughs> फॉरेस्ट लॉ चेंज करने का मन है, इंडिया को तो जंगल कटवाना है डेवलपमेंट करने के लिए, इंडिया साइन कर देगी तो इंडिया को फॉरेस्ट प्रोटेक्ट करने पड़ेंगे, फिर इंडिया की डेवलपमेंट नहीं होगी। तो इंडिया ने एक बहाना लगाया, इंडिया ने बोला कि देखिए ये आप लोग फॉरेस्ट का मैटर ट्रेड से लिंक कर रहे हैं, बिजनेस से लिंक कर रहे हैं, इकोनॉमी से लिंक कर रहे हैं। जो ट्रेड का मैटर है वो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन को देखना चाहिए, जनरल असेंबली क्यों कर रही है, न्यूयॉर्क डिक्लेरेशन क्यों कर रहा है? तो इंडिया बोला कि हम नहीं साइन करेंगे। क्यों? हमारा मानना है कि New York declaration of forest trade और क्लाइमेट चेंज को लिंक कर रहा है, which is not right. Climate change होना चाहिए यूएनएफ ट्रिपल सी में या यहाँ भी कर लीजिए, लेकिन ट्रेड का मैटर डब्ल्यूटीओ से होना चाहिए, ठीक। बट बाद में इंडिया ने बॉन चैलेंज को, मतलब ये न्यूयॉर्क डिक्लेरेशन को तो ज्वाइन नहीं किया, बट वॉलेंट्री बॉन चैलेंज को ज्वाइन किया। दोनों अलग हैं। New York declaration on forest को ज्वाइन नहीं किया इंडिया ने, एनवाईडीएफ को, लेकिन बॉन चैलेंज को वॉलंटरली ज्वाइन किया। वो किया अगले साल 21 में, 2015 में India joined Bonn challenge, voluntary Bonn challenge, और वहां पे इंडिया कहती है कि हम लोग 13 million hectare of degraded deforested land जो है 2020 तक कर देंगे कंजर्व। बाद में 8 मिलियन एडिशनल हेक्टेयर की भी बात की 2030 तक। तो 20 तक उन्होंने क्या बोला इंडिया ने, कब बोला था ये? हम्म, 15 में बोला था, कॉप 21 में मोदी जी ने, जब इंटरनेशनल सोलर अलायंस लॉन्च हुआ था उसी मीटिंग में, कि 2020 तक हम लोग 13 मिलियन डिग्रेडेड डिफॉरेस्टेड लैंड को वापस कर देंगे, कंजर्व कर देंगे, मतलब है ना, रिजुविनेट कर देंगे। फिर बाद में 2030 तक हम लोग और 8 मिलियन हेक्टेयर लैंड को हम लोग सही कर देंगे। तो टोटल कितना हो गया? 13 plus 8, 21। So this target of 21 million total was further raised. अब मजेदार देखिए, दिल्ली में 2019 में क्या होता है कि United Nation Convention to Combat Desertification की होस्टिंग एक्चुअली दिल्ली में हुई थी 2019 में। तो हम होस्ट थे तो हम पे तो और जिम्मेदारी थी, और ये डिफॉरेस्टेशन डेजर्टिफिकेशन तो एक ही इशू है। तो जब दिल्ली में मीटिंग हुई 19 में United Nation Convention to Combat Desertification की, तो मोदी जी ने बोला कि ये जो मैंने पेरिस में बोला था कि 30 तक हम लोग क्या कर देंगे, एट ट्वेंटी वन मिलियन फॉरेस्ट जो डिग्रेड हो गया है उसको ठीक कर देंगे, अब हम लोग 21 नहीं 26 मिलियन हेक्टेयर ऑफ लैंड को ठीक कर देंगे 2030 तक। तो इंडिया का कितना टारगेट है बॉन में? 26 मिलियन हेक्टेयर। क्या इंडिया ने न्यूयॉर्क डिक्लेरेशन फॉरेस्ट पे साइन, साइन किया? नहीं।
अब देखिए एक रिपोर्ट है global forest declaration assessment report 2022। 2022, yes, global forest declaration assessment एक independent civil society led initiative है। उन्हीं की जो रिपोर्ट आई है global forest declaration assessment report कहलाती है। ग्लोबल फॉरेस्ट डिक्लेरेशन असेसमेंट एक सिविल सोसाइटी इनिशिएटिव है, दैट मीन्स कि एनजीओ टाइप का है, इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। इसमें हम लोग ये देख रहे हैं कि जब हॉल्ट करना है डिफॉरेस्टेशन और बॉन्ड चैलेंज करना है 350 मिलियन हेक्टेयर का 30 के हिसाब से, तो उस 30 के हिसाब से 350 मिलियन के हिसाब से हम कितना काम कर रहे हैं। ये गोल जो है न्यूयॉर्क डिक्लेरेशन फॉरेस्ट के हों 2014 के, या ग्लासगो की भी मीटिंग हुई थी declaration on forest land use पे 2021 की, इसके हिसाब से कितना प्रोग्रेस वर्ल्ड में हो रहा है। चार मेजर थीम है, फॉरेस्ट गोल्स हैं, है ना, enabling the loss and degradation of natural forest by 2030, sustainable production and development होना चाहिए, फॉरेस्ट गवर्नेंस होनी चाहिए, लीगल पॉलिसी होनी चाहिए, फाइनेंस टू फॉरेस्ट होनी चाहिए। तो की फाइंडिंग रिपोर्ट के क्या है, डिफॉरेस्टेशन रेट डिक्लाइन हुई है, कमोडिटी टारगेट जो है 10% अचीव हुआ है, commodity driven tree cover loss, tree को कमोडिटी की तरह यूज करना, ये भी डिक्लाइन हुआ है, यहाँ पे टारगेट 20% अचीव हुआ है। और बात करें तो अगर मिटिगेशन फाइनेंस की बात करें तो उसमें कितना कितना है नहीं याद रखना। गवर्नेंस की बात करें तो ये इतना इनफ नहीं है। डन तो हो गया। अब देखिए नेक्स्ट टॉपिक बड़ा इंटरेस्टिंग है। जब ये पी टी 365 में आया था तो इस टॉपिक की डेवलपमेंट्स हो रही थी, और अगर हम विजन ias की ही मार्च की मैगजीन देखें तो इस टॉपिक का फाइनलाइजेशन हो गया है। तो जब आपकी अपडेटेड 2 आएगी तो उसमें ये टॉपिक पक्का आना है, बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो मैं जो पहले जो न्यूज़ आई थी उससे दो लाइन बता देता हूँ, फिर मैं मार्च की मैगजीन जो कि आई गई है तो मैं टॉपिक आपको पढ़ा ही देता हूँ, अपडेटेड में आपको नहीं देखना पड़ेगा, है ना। तो मार्च तक का करंट अफेयर हो जाएगा। देखिए इसका नाम है biodiversity beyond national jurisdiction, short में इसको आप बी बी एन जे कह सकते हैं, बायोडाइवर्सिटी बियॉन्ड नेशनल ज्यूरिसडिक्शन। इसके लिए आपको समझना पड़ेगा कि नेशनल ज्यूरिसडिक्शन तक और उसके बाहर का मतलब क्या है। ऑब्वियस है कि जो आपके एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होती है उसके बाद का जो एरिया है उसको हम लोग बायोडाइवर्सिटी बियॉन्ड नेशनल ज्यूरिसडिक्शन कहते हैं। चलिए वो अलग से मैं आपको समझाऊंगा भी, लेकिन ये देखिए हम लोग बायोडाइवर्सिटी को अब तक नेशनल ज्यूरिसडिक्शन में प्रोटेक्ट कर रहे हैं, लेकिन इंटरनेशनल लेवल पे भी तो जो ऐसा ओपन सी है जिसको कि हम लोग हाई सी बोलते हैं, मतलब वो किसी के भी ज्यूरिसडिक्शन में नहीं है, पूरी दुनिया का कॉमन है, राइट। जैसे मान लीजिए कि कल को स्पेस में लोअर अर्थ ऑर्बिट में भी बहुत सारे ऑर्गेनिज्म रहते, अगर रहते तो स्पेस में ऑब्वियसली नहीं रहते हैं क्योंकि हवा नहीं है, लेकिन अगर रहते तो वो भी तो एक बायोडाइवर्सिटी थी। लेकिन मरीन सिस्टम में तो नेशनल ज्यूरिसडिक्शन के बाहर भी बायोडाइवर्सिटी है, तो क्या हम पे ये जिम्मेदारी नहीं है कि हम ऐसी भी बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट करें? लेकिन अब ये एरिया तो किसी कंट्री के अंदर नहीं आता, हाई सी वाला, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए तो यूनाइटेड नेशन ही हेल्प करेगा। एग्जैक्टली। तो यूनाइटेड नेशन हेल्प करने के लिए एक मेथड ला रहा है, कन्वेंशन ला रहा है। जब आ रहा था न्यूज़, पहले की news, biodiversity beyond national jurisdiction biodiversity BBNJ, इसके लिए यूनाइटेड नेशन की मीटिंग वगैरह हो रही थी कि कैसे कैसे हम लोग इसको करेंगे। ये पूरा का पूरा जो मैकेनिज्म है ना, यूनाइटेड नेशन की अनक्लॉज ट्रीटी के अंदर ही होगा। 1982 का United Nation Convention on the Law of the Sea, जो आप काफ़ी पढ़ते हैं अनक्लॉज, वो अभी पढ़ाऊंगा भी, उसी के अंदर ये ट्रीटी की जा रही है। मज़ेदार बात यह है कि area beyond national jurisdiction have 95% of the ocean and इसमें कई सारे ecological, economic, social, cultural, scientific and food security benefit derive कर सकते हैं अगर आप उसकी बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट करें तो। हम लोग बीबीएनजे अच्छे से पढ़ेंगे मार्च की मैगजीन से। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि ओशन वगैरह के लिए अनक्लॉज का United Nation Convention of the Law of the Sea का 1994 का अग्रीमेंट है, उसमें क्या है, अनक्लॉज का पार्ट सिक्स कुछ इलेवन कुछ इंपॉर्टेंट होगा बायोडाइवर्सिटी के लिए। साथ ही साथ देखिए United Nation Fish Stocks Agreement 1995 का, ये भी अनक्लॉज का इनिशिएटिव है। यहाँ से आप इतना ही पढ़िए। अब आ जाइए आप मार्च की मैगजीन में, यहाँ डिटेलिंग हो गई। So finally biodiversity of biodiversity of areas beyond national jurisdiction treaty हो चुका, अडॉप्ट हो चुका, अभी रेटिफाई नहीं हुआ है क्योंकि उतने कंट्रीज ने भी साइन नहीं किया है जितना होना चाहिए, बट हो जाएगा। Biodiversity of areas beyond national jurisdiction treaty, अब ये जो एरिया बियॉन्ड जो नेशनल ज्यूरिसडिक्शन होते हैं ना, उनको हम हाई सी भी कहते हैं। तो can we call this treaty United Nation High Sea Treaty? Obviously it is for biodiversity. Significance क्या है हाई सी की, ये सब आपको जानने की जरूरत नहीं है, इतना आप गेस कर ही लेंगे कॉन्सेप्चुअल चीज़ें। बीबीएनजे ट्रीटी की अगर बात करें तो शुरुआत करिए यहाँ से, biodiversity of area beyond national jurisdiction High Sea Treaty, ये अडॉप्ट हो चुका। अडॉप्ट कहाँ हुआ? Fifth United Nation Intergovernmental Conference हो रही थी मरीन बायोडाइवर्सिटी पे एरियाज बियॉन्ड नेशनल ज्यूरिसडिक्शन। ये जो नेगोशिएशन चल रहे थे ना ढेर सारे कॉन्फ्रेंस बीबीएनजी के लिए, उसमें जो पांचवा हुआ fifth United Nation Intergovernmental Conference जो हुआ marine biodiversity of areas beyond national jurisdiction के लिए, उसमें इसको अडॉप्ट कर लिया गया। अडॉप्ट किया गया है इसको अनक्लॉज के फ्रेमवर्क के अंदर। और फाइनली ये मुद्दा कहाँ से आया है? ये मुद्दे की ओरिजिन तो देखिए रियो प्लस ट्वेंटी समिट से, रियो आठ समिट से नहीं, रियो समिट के 20 साल बाद जो रियो में समिट हुई थी उसको रियो प्लस ट्वेंटी कहते हैं। रियो प्लस ट्वेंटी समिट में जो है इसकी ओरिजिन है कि मरीन बायोडाइवर्सिटी को हम लोग प्रोटेक्ट करें ज्यूरिसडिक्शन के बाहर। बाद में 17 में यूनाइटेड नेशन ने एक रिजोल्यूशन भी अडॉप्ट किया था कि इसके लिए हम लोग इंटर गवर्नमेंटल कॉन्फ्रेंस कराएंगे और एक लीगली बाइंडिंग अग्रीमेंट लेकर आएंगे प्रॉपर। तो उसी की जो पांचवें इंटर गवर्नमेंटल कॉन्फ्रेंस थी ना, वहां से फाइनली आ गया। इस कॉन्फ्रेंस की शुरुआत 2018 से हुई थी। ये जो इंस्ट्रूमेंट है बीबीएनजे लीगली बाइंडिंग है और फोर्स में तब आएगा जब इसमें 60 कंट्री रेटिफाई कर देंगे इसको।
अब इसको Paris agreement for the ocean क्यों कहते हैं, इसके लिए आपको समझना पड़ेगा कि 2022 की बात है, फ्रांस ने अपने ब्रेस्ट नाम के शहर में, बी आर ई एस टी, वो नहीं याद रखना, फ्रांस ने अपने शहर में 2022 में वन ओशन समिट कराई थी, जिसमें हेल्प किया था यूनाइटेड नेशन और वर्ल्ड बैंक ने। उस वन ओशन समिट में high ambition coalition for B B J N की, बी बी जे एन लिख दिया, बी बी एन जे की शुरुआत हुई थी, और बी बी एन जे के लिए जो हाई एम्बिशन कोएलिशन बना उसी ने ये हाई सी ट्रीटी की शुरुआत की है। अच्छा, ये जो बी बी एन जे के लिए कोएलिशन बना उसमें इंडिया भी पार्ट है, तो यहाँ आ जाइए। पेरिस एग्रीमेंट क्यों कहते हैं ओशन का आप समझ गए, क्योंकि जो इसके पीछे जो मीटिंग हुई थी वन ओशन समिट वो फ्रांस में ही हुई थी, यूएन और वर्ल्ड बैंक ने करवाया था मिलके, वहीं से हाई एम्बिशन कोएलिशन निकला था, उसी ने इस ट्रीटी के अडॉप्शन में हेल्प की है। हाई एम्बिशन कोएलिशन जो वहाँ पे बना था, इंटर गवर्नमेंटल ग्रुप है, मोर देन हंड्रेड, हंड्रेड कंट्री हैं, और इनका देखिए मेन गोल क्या है, at least thirty percent of the world ocean को 2030 तक प्रोटेक्ट करना है। ये 30% ओशन 30 तक प्रोटेक्ट करना है क्यों आया हुआ है, क्योंकि आप जानते हैं कि Kunming Montreal, Kunming Montreal global biodiversity framework, ये आगे हम लोग पढ़ेंगे सीबीडी अगले ही क्लास में। Kunming Montreal global biodiversity framework COP fifteen जब चल रहा था, कॉप फिफ्टीन जब चल रहा था कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी का, कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी निकली रियो अर्थ समिट 1992 से, उसकी जो पंद्रहवीं मीटिंग हो रही थी वो कॉप फिफ्टीन कहलाएगा उसका। ये कॉप फिफ्टीन दिसंबर 2022 में चाइना में पहले होना था कुनमिंग में, फर्स्ट स्टेज चाइना में हुआ virtual, final stage Montreal Canada में हुआ रियल, दोनों को मिला के Kunming Montreal global biodiversity framework कहते हैं जीबीएफ। अब इस फ्रेमवर्क में जो मेन चीज़ें थी, जो टारगेट है, वो तो हम आगे की क्लास में पढ़ेंगे, लेकिन मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ उस फ्रेमवर्क में। Kunming Montreal global biodiversity framework कहाँ आया था, कॉप फिफ्टीन सीबीडी के 2022 में। इसमें ना फोर गोल्स हैं 2050 तक के लिए, याद रखिएगा इस चीज़ को। Kunming Montreal global biodiversity framework COP fifteen of the CBD, goal चार हैं और वो गोल कब तक पूरे करने हैं, 2050 तक, और टारगेट कितने हैं 23, वो 2030 तक करने हैं। ये जो 23 टारगेट्स हैं ना 2030 तक करने हैं, उसी में 30% प्लानिट के लैंड को प्रोटेक्ट करना है। 30% कब तक हुआ, 23 टारगेट में है ना, 2030 तक। कोस्टल एरिया 30% प्रोटेक्ट करना है, इनलैंड वाटर्स 30% प्रोटेक्ट करना है। तो इसी चीज को हम लोग 30-30 गोल कहते हैं, सब चीज में 30-30, 2030 तक 30% 30%। तो उसी में से 30% ये भी है कि हम लोग क्या करें, वर्ल्ड के लैंड ओशन को थर्टी, टू थाउजेंड थर्टी तक, वर्ल्ड के लैंड एंड ओशन को थ-, 2030 तक प्रोटेक्ट करें। तो यही हमारा गोल रह गया हाई सी ट्रीटी का भी, उसको फुलफिल करने में हेल्प करेगा। हाई सी क्या होते हैं, ऐसे सारे ओशन जो आपके एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के बाहर हैं, दैट मीन्स कि टेरिटोरियल सी के भी बाहर रहेंगे, इंटरनल वाटर के भी बाहर रहेंगे, ये सारी चीज़ें कहाँ से आती है मैरीटाइम जोन की डेफिनेशन? ये आती है अनक्लॉज से। तो अनक्लॉज क्या है? United Nation Convention on the Law of the Sea, जिसको चाइना नहीं अग्री करता डिसीजन से। इसका हेडक्वार्टर देखिए जर्मनी में है। सेक्रेटेरिएट इसका कहाँ पे है? Division of Ocean Affairs and the Law of the Sea, DOALOS, United Nation में अंदर। अब वो तो जरूरी नहीं है। ये करता क्या है? पूरे दुनिया के लोग ओपन ओशन में क्या लॉ फॉलो करें, क्या ऑर्डर फॉलो करें, वर्ल्ड के ओशन की सी की कैसे प्रोटेक्शन की जाए, वहां पे क्या रूल रेगुलेशन होंगे, फ्रीडम ऑफ नेविगेशन मेंटेन की जाएगी, ये सारी चीजें अनक्लॉज करता है। UNCLOS concluded after 3 United Nation conferences. 3 conferences हुए थे और कॉन्फ्रेंसेस का नाम क्या था? Law of the Sea. UNCLOS 3 finally जब हुआ 1973 से 1982 के बीच में, 1982 में अडॉप्ट कर दिया गया अनक्लॉज 3 को। और अभी जो आप अनक्लॉज देख रहे हैं लॉज, ये अनक्लॉज 3 के हैं और 1994 में फोर्स में आ गया। काफी सारी पार्टी हैं, इंडिया मेंबर है, इंडिया इसकी बात मानती है। अब चाइना इसकी डिसीजन को नहीं मानती, क्यों? क्योंकि International Court of the Law of the Sea इसके अंदर इस्टेब्लिश हुआ है। यहाँ पे डिस्प्यूट को हियर करता है, इंटरप्रेट करता है, ट्रीटी के एप्लीकेशन को इंटरप्रेट करता है, ट्रीटी को अप्लाई करता है। क्या है? International Court of the Law of the Sea किसके अंदर है? अनक्लॉज का कोर्ट है, राइट। इंटरनेशनल जो भी इशू होगा, डिस्प्यूट होगा ओशन वाला, उसको डील करेगा। अनक्लॉज 3 हम लोग देख रहे हैं, 1994 में फोर्स में आता, अडॉप्ट हुआ था 1982 में। इसी अनक्लॉज के अंदर हाई सी वाली ट्रीटी भी हुई है, ओके। अब यही अनक्लॉज के हिसाब से मैरीटाइम जोन बताए गए हैं। देखिए नॉटिकल माइल अलग होती है, लैंड की माइल अलग होती है, राइट। सबसे पहले बेस लाइन से शुरुआत होती है आपका कोस्ट। ये क्या है? एवरेज, जहां पे आपकी जमीन की शुरुआत होती है, average, high tide low tide मिला जुला के एक एवरेज निकाला जाता है और वो उसके पहले आपका लैंड होता है। तो यहाँ से समुद्र की शुरुआत तो हो जाती है। ये बनता है बेस लाइन, जिस पे हम लोग कोस्ट कहते हैं नॉर्मली, राइट। अब यहाँ से लेके 12 नॉटिकल माइल तक का जो एरिया होता है उसको हम लोग टेरिटोरियल सी कहते हैं। टेरिटोरियल मतलब बिल्कुल हमारा, ये हमारा एयर स्पेस है, राइट, हमारा एयर स्पेस है, हमारा सी बेड है, हमारा सॉइल है। ये होता है टेरिटोरियल, टेरिटोरी के अंदर ही आता है। ये 12 नॉटिकल माइल हो गया। इसके बाहर इंटरनेशनल, ये इंटरनेशनल एयर स्पेस की शुरुआत हो जाती है। टेरिटोरियल सी हमारी जमीन है बिल्कुल। उसके बाद कंटिगुअस जोन होता है, वहां पे थोड़ा बहुत आप कोस्ट गार्ड वगैरह वाले लोगों को भेज सकते हैं, लिमिटेड लॉ एनफोर्समेंट जोन होता है। कॉन्टिगुअस जोन कहां से कहां तक होता है? ये जो 12 नॉटिकल माइल पे टेरिटोरियल सी खत्म हुआ ना, उससे लेके और 12 नॉटिकल माइल चले जाइए तो 24 नॉटिकल माइल तक, 12 से 24 के बीच में ये कॉन्टिगुअस जोन हो गया, मतलब लगा हुआ जोन, सटा हुआ जोन। टेरिटोरियल सी में आपकी टेरिटोरी है, वहां से लेके एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन तक ये जो 200 नॉटिकल माइल की दूरी है, ठीक, यहां से 200 नॉटिकल माइल तक की दूरी, 200 टोटल का चला गया, ये आपका एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है। टेरिटोरियल तो आपका खुद का है ही एक्सक्लूसिव, लेकिन टेरिटोरियल के बाद से लेके 200 नॉटिकल माइल तक एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है। इसमें कोई भी चीज होगी तो आपको मिलेगा sovereign right over natural resources, water column and the sea bed and subsoil, आपका सॉवरेन राइट है, लेकिन टेरिटोरियल सी नहीं आपकी, लेकिन आपको यहाँ का जो इकोनॉमी होगा आपके अंदर है। अब कॉन्टिनेंटल शेल्फ वगैरह भी आप जानते होंगे, कॉन्टिनेंटल शेल्फ की शुरुआत आपके टेरिटोरियल सी के बाद से लेके ऐसे चलती है। ये बायोलॉजिकल है, मतलब ज्योग्राफिकल चीज़ है, राइट। 200 नॉटिकल माइल के बाहर अनक्लॉज जो है वो कहता है कि जैसे ही आपका एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन खत्म होता है उसके बाहर का एरिया हाई सी कहलाता है, राइट, हाई सी कहलाता है। तो इस हाई सी के लिए ट्रीटी हुई है बी बी एन जे। ये ज्योग्राफिकल है, कॉन्टिनेंटल शेल्फ देखना, डीप सी बेड एरिया देखना, ठीक है ना। सॉवरेन राइट होते हैं नेचुरल रिसोर्सेज पे, सी बेड और सब सॉइल पे, इस एरिया तक। चलिए ये सब इंपॉर्टेंट नहीं है, आप जो लॉ के हिसाब से वो जानिए कि 200 nautical mile exclusive economic zone और उसके बाद का एरिया हाई सी कहलाता है, उसी के लिए ट्रीटी हुई। अब ठीक है, चलिए अब ये टॉपिक करने के बाद आपको बहुत नॉलेज मिलेगी और कभी भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। बाकी ज़रूरी तो देखिए कभी नहीं होता कितना पढ़े कौन सा क्वेश्चन आएगा, बट नॉलेज काफ़ी इंप्रूव होगी। इंडियन अंटार्कटिक बिल, अंटार्कटिक बोला है मैंने, आर्कटिक नहीं बोला है। इंडियन अंटार्कटिक बिल 2022 लोकसभा वगैरह में टेबल हुआ था। ड्राफ्ट बिल है तो उस बिल के प्रोविजन हमें नहीं पढ़ने की ज़रूरत है, लेकिन ये जानने की ज़रूरत है कि ये फर्स्ट डोमेस्टिक लेजिस्लेशन है अंटार्कटिका के बारे में, है ना। एप्लीकेबिलिटी किस पे होगी, दुनिया भर के लोगों पे नहीं, हमारे कंट्री के जो लोग, इंडिया या फॉरेन पर्सन कोई भी हो, वेसल हो, एयरक्राफ्ट, जो कि इंडियन एक्सपेडिशन में इन्वॉल्व होंगे, इंडिया की कोई अंटार्कटिका में एक्सपेडिशन जाएगी, उसमें कोई फॉरेनर भी जाता है, इंडियन भी जाता है, तो उस पर अप्लाई होगी, वेसल पे अप्लाई होगी, सामान पे अप्लाई होगी। इसके लिए एक कमेटी स्टैब्लिश की जाएगी Antarctic governance and environmental protection के लिए, और ये मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज के लिए। याद रखिएगा, आर्कटिक अंटार्कटिक से रिलेटेड कुछ आए रिसर्च तो वो मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज के अंदर आएगा, ना कि ministry of environment forest and climate change के अंदर। तो क्या क्या करेंगे, परमिट वगैरह देंगे कि कौन जा सकता है, आप कंप्लायंस इंश्योर करेंगे, क्योंकि इंटरनेशनल लॉज है ना कई सारे आर्कटिक अंटार्कटिक के, तो उसको फॉलो करना पड़ेगा ना। भारत का कोई गया जाके लॉ तोड़ दिया, गंदगी फैला दी, रेडियो एक्टिव वेस्ट बना दिया, तो ये सब तो मना है वहाँ पे, राइट। तो अंटार्कटिक एनवायरनमेंट के प्रोटेक्शन के लिए सारे इंटरनेशनल लॉ सही से फॉलो हों, हमारे देश के लोग गलती ना करें, इसके लिए। अब इसके प्रोविजन वगैरह बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है। प्रोहिबिटेड एक्टिविटीज़ यहाँ पे, अब आपको तो प्रोहिबिटेड एक्टिविटीज़ तो आप गेस कर ही लोगे, जो भी खराब चीज़ होंगी वो प्रोहिबिटेड है सारी, इसको पूरा प्योर रखा गया है। तो देखिए यहाँ पे अगर मैं अंटार्कटिका की बात करूँ तो ये वर्ल्ड का fifth largest, southern most, driest, windiest, coldest and iciest continent है। अंटार्कटिका कोई कंट्री नहीं है, ग्लोबल कॉमन्स है, कोई यहाँ पे गवर्नमेंट नहीं है, कोई इंडिजिनस पॉपुलेशन भी नहीं है वहाँ पे। पूरा का पूरा कॉन्टिनेंट जो है साइंटिफिक प्रिजर्व बना दिया गया है दुनिया भर के लिए।
अगर यहाँ पे एक्टिव वॉल्केनो की बात करें तो दो हैं, एक है माउंट एरेबस और दूसरा है Deception. Deception Island, Mount Erebus, ये दोनों एक्टिव वॉल्केनो हैं। मैं कुछ लोकेशन अंटार्कटिका की आपको दिखा देता हूँ। ये साउथ पोल है पूरा दुनिया का। Ross ice shelf, Ross Island, ये जब भी आप समझे तो अंटार्कटिका समझें। देन रॉन शेल्फ, ये अंटार्कटिका समझें। वेडल सी, मॉक वगैरह में था ना, Antarctica. Larsen ice shelf, Antarctica, इतना काफी है। साउथ में हमारा मैग्नेटिक पोल यहाँ है, साउथ पोल यहाँ है, जस्ट बता दिया आपको, दोनों अलग होते हैं, ठीक है ना। रॉस, रॉन, वेडेल, लार्सन, ये थोड़ा दिमाग में रहे, ठीक। ये हो गया अंटार्कटिका का स्ट्रक्चर, राइट। तो इस पूरे के पूरे अंटार्कटिका के लिए ना एक ट्रीटी है। ये ट्रीटी साइन हुई थी 1959 में, अंटार्कटिक ट्रीटी। अंटार्कटिका का होता है कि अंटार्कटिक होता है? <laughs> चलिए, फोर्स में आया था 1961 में रेटिफिकेशन, जब उसके 12 ओरिजिनल मेंबर ने किए थे। 12 ओरिजिनल मेंबर कौन थे ये हमें जानना नहीं है, हमें ये जानना है कि करेंटली इसमें काफ़ी कंट्रीज हैं जिसमें कि इंडिया ने 1983 में इसको ज्वाइन कर लिया था और उसको तुरंत स्टेटस कंसल्टेटिव मिल गया था, प्रॉपर स्टेटस है इंडिया का वहाँ पे। आप ऑब्जेक्टिव क्या है? डीमिलिटराइज करना है इस एरिया में, कभी भी मिलिट्री ना जाए, साइंटिफिक रिसर्च के लिए कोलाबोरेशन करना है, कोऑपरेशन करना है। और अगर किसी कंट्री का वहाँ पे टेरिटोरियल सॉवरेंटी का इशू चल रहा है कि ब्राज़ील कहता है कि मेरा है, ब्राज़ील तो नहीं कहेगा, हम मान लीजिए कि अर्जेंटीना कल को कहता है, चिली कहता है, चिली, ऑस्ट्रेलिया कहता है, तो देखेंगे उसके लिए भी। इसके अंदर अंटार्कटिक ट्रीटी सिस्टम हुई है, कई सारे कन्वेंशन भी हुए हैं ट्रीटी के अंदर 1972 में, जैसे कि कंजर्वेशन ऑफ अंटार्कटिक सील के लिए, conservation of Antarctic marine living organism के लिए, रिसोर्सेज के लिए, environmental protection to Antarctic treaty, ये सारे हुए हैं। इससे रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट चीज आपको बताता हूँ, polar science and cryosphere research PACER scheme, ये हमारे लिए हमारी अप्रूव हुई है 2021 से 26 के बीच में। हम लोग polar science and cryosphere research PACER scheme चलाएंगे। ये स्कीम जो है इंडिया का जो अंटार्कटिक प्रोग्राम है, इंडिया का जो आर्कटिक प्रोग्राम है, साथ ही साथ साउदर्न ओशन प्रोग्राम है, क्रायोस्फेयर एंड क्लाइमेट प्रोग्राम है, ये सारी चीज़ें हमारे कंट्री के polar science and cryosphere research में आती हैं। गॉट दिस ना? Polar science and cryosphere research पूरा का पूरा जो अम्ब्रेला स्कीम है उसके अंदर Antarctic, Arctic programme, southern ocean programme and overall पूरा का पूरा क्रायोस्फेयर, जो पूरी दुनिया की आइस होती है उसको क्रायोस्फेयर कहते हैं, क्लाइमेट प्रोग्राम। तो ये चार प्रोग्राम किसके अंदर आते हैं? Polar science and cryosphere PACER scheme के अंदर। उसका कंटिन्यूएशन के लिए अप्रूवल दे दी गया, 2026 तक चलेगा, आगे भी चलेगा। अब ये इंप्लीमेंट कौन करता है? इसको इंप्लीमेंट करता है NCPOR, national centre for polar ocean research. और मैंने आपको पहले ही बता दिया, पोलर एरिया आएगी तो मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज आएगा, तो मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज के अंदर ऑटोनोमस इंस्टीट्यूट है। चलिए इतना हो गया। इंडिया ने आर्कटिक अंटार्कटिक में और क्या किया है, चलिए अंटार्कटिक की बात करें तो इंडिया के एंडेवर की बात करते हैं। एक प्रोटोकॉल है environmental protection to the Antarctic treaty, देखा था ना आपने अभी, the environmental protocol on Madrid protocol कहते हैं, इसमें इंडिया भी है 1998 में। इंडिया साथ ही साथ कॉमनैप का मेंबर है। अब ये क्या है? Council of managers of national Antarctic programme, scientific committee of Antarctica research, SCAR का भी पार्ट है। तो कॉमनैप, स्कार, मैड्रिड प्रोटोकॉल, और भी है एक commission for conservation of Antarctic marine living resources, इसका भी पार्ट है इंडिया। अच्छा, इंडिया का रिसर्च स्टेशन की बात करते हैं। आप यहाँ देखें, उसके पहले यहाँ देखिए, मैंने जो नीचे ड्रॉ किया है ये अंटार्कटिका के लिए है, मैं लिख देता हूँ अंटार्कटिक। 1984 में, ओ इनका टाइम था, इंदिरा गांधी के टाइम में शायद हो गया था, चलिए कोई बात नहीं। 1984 में दक्षिण गंगोत्री हमारा सबसे पहला यहाँ पे रिसर्च स्टेशन बना। क्या होता है, ठंड में कुछ साइंटिस्ट जाएंगे, अंदर रहेंगे टेंट लगा के रिसर्च करेंगे। दक्षिण गंगोत्री रिसर्च स्टेशन पहला बना। बट ये दक्षिण गंगोत्री धीरे धीरे 1991 के करीब, 1989 के करीब करीब वो इसके बगल का ग्लेशियर वगैरह पिघल के डूब गया। दक्षिण गंगोत्री नाम क्यों है? हम्म? क्योंकि जब इंडिया ने एक्सपेडिशन भेजा था काफ़ी पहले, तो वहाँ पे एक बहुत बड़े ग्लेशियर की डिस्कवरी की थी, और इंडिया जो है हिमालय से रिलेट करके ग्लेशियर को इंडिया कहता है कि चूंकि हमने डिस्कवर किया है, तो इंडिया का फर्स्ट जो गया था ना आर्कटिक अंटार्कटिक प्रोग्राम, उसने डिस्कवर किया था, तो इंडिया ने उस बड़े से ग्लेशियर का नाम दिया दक्षिण गंगोत्री, और उसी ग्लेशियर के पास इंडिया ने अपना रिसर्च स्टेशन लगाया, उसका नाम दिया दक्षिण गंगोत्री। 1990 के अराउंड ये डिसफंक्शनल हो गया, तो उसको रिप्लेस किया गया मैत्री से। So is Dakshin Gangotri working now? No. उसके बाद मैत्री आया, इज इट वर्किंग? यस। उसके बाद भारती आया, इज इट वर्किंग? यस। तो मैत्री भारती दोनों काम कर रहे हैं। दक्षिण गंगोत्री जो है सप्लाई बेस है, वहां पे सामान रखा जाता है। गॉट दिस? ये अंटार्कटिक में हो गया। आर्कटिक में कहाँ भेजे? आर्कटिक में कहाँ भेजे? अब आर्कटिक में तो जमीन है लेकिन देशों के अंदर आती है। आर्कटिक में सबसे पहले इंडिया ने हिमाद्री रिसर्च बेस बनाया, उसके बाद इंडिया का इंड आर्क रिसर्च बेस है। ये जो इंड आर्क है ये स्वालबार्ड सीड फैसिलिटी सुनी थी ना, नॉर्वे का आइलैंड, यस, स्वालबार्ड में सिचुएटेड है इंड आर्क। तो हिमाद्री इंड आर्क दोनों कहाँ हो गए? आर्कटिक में। मैत्री भारती और पहले का दक्षिण गंगोत्री अंटार्कटिक में। Got this? Okay. अब ये सारा पढ़ लिया आपने तो देख रहे हैं, तो पोलर एरिया वगैरह ये पूरे समुद्र में वेल भी होते हैं, तो वेल के लिए पूरे इंडिया में, पूरे वर्ल्ड में कुछ है? यस, इंटरनेशनल वेलिंग कमीशन, ये नॉन यूएन बॉडी है। इंटरनेशनल कन्वेंशन हुआ था रेगुलेशन ऑफ वेलिंग के लिए, ICRW, international convention for regulation on whaling. देखिए वेल जो है बहुत पुरानी प्रजातियां धीरे धीरे खत्म होते जा रहे हैं, लोग उनको मार के खा जा रहे हैं ना, आपको पता ही है वेल से बहुत चीज़ें, फैट ऑयल वगैरह उसका, जापान वगैरह खास करके बहुत वेल मारते हैं। तो इसका हेडक्वार्टर यूनाइटेड किंगडम में है, international convention for regulation of whaling commission से बना है international whaling commission. International whaling commission का ऑफिस कहाँ? यूनाइटेड किंगडम में। वेल को कंजर्व करना है, प्रोटेक्ट करना है, वेलिंग इंडस्ट्री का डेवलपमेंट भी करना है, लेकिन ऑर्डरली।
पहले कंजर्वेशन। अब ये इंटरनेशनल वेलिंग कमीशन की ये खासियत है कि पूरी दुनिया में ही अपनी मर्जी से कुछ एरिया को वेलिंग सेंचुरी बोल सकता है। In fact Indian Ocean whaling sanctuary Seychelles में है सिचुएटेड। अब पार्टिसिपेशन की बात करें तो इसमें अगर आप नहीं भी पार्ट हैं, not limited to states involve in whaling, अच्छा ठीक है, इंटरनेशनल वेलिंग कमीशन में मेंबर नहीं है फिर भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं, मतलब सॉरी वेलिंग नहीं करते फिर भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इंडिया है, ये वेलिंग थोड़ी करती है, इंडिया थोड़े वेल को मारती है, बट फिर भी इंडिया देखिए मेंबर है, है ना, क्योंकि हम लोग कंजर्व करना चाह रहे हैं, दुनिया भर में मैसेज फैलाना चाह रहे हैं। 1982 में क्या होता है, इंटरनेशनल वेलिंग कमीशन जो है पूरा एक <laughs> अपना मतलब वहाँ पे लाता है एजेंडा कि पूरी दुनिया में अब वेल को मारा ही नहीं जाएगा, मोराटोरियम ऑन कमर्शियल वेलिंग, खाने के लिए बेचने के लिए वेल मारा ही नहीं जाएगा। हाँ, अगर कोई साइंटिफिक रिसर्च वगैरह करना है या फिर मान लीजिए कि कोई आदिवासी कम्युनिटी है, एबोरिजिनल कम्युनिटी है, वो वेल पे ही डिपेंड करती है, तो वो अलाउड है, अदरवाइज वेल का कमर्शियल यूटिलाइजेशन नहीं होगा। इस चीज़ से जापान बहुत नाराज़ हो गया क्योंकि जापान के लोग वेल खाते हैं मार मार के। अब ये देखिए एक डिक्लेरेशन, इसका नाम है फ्लोरियन, फ्लोरियानोपोलिस डिक्लेरेशन। 2018 में क्या होता है, ये जो इंटरनेशनल वेलिंग कमीशन के मेंबर थे ये मिलते हैं ब्राज़ील में, ब्राज़ील की जगह का नाम है फ्लोरियानोपोलिस, और वहाँ पे उन्होंने जापान का प्रपोजल था कि वो कमर्शियल वेलिंग को रिन्यू कर दीजिए, हमको मारना है, सबने रिजेक्ट कर दिया। जापान ने बोला कि हम विड्रॉ कर लेंगे, निकल गया वेलिंग कमीशन से और हम मारेंगे, लेकिन बताइए हम्म, समझ गए ना, समझ गए। अब चलिए एक और पन्ना बचा है, उसके बाद ये वाला लेक्चर समाप्त करेंगे। थोड़ा सा और करिए, हिम्मत रखिए, हिम्मत। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा आइलैंड प्रोटेक्शन जोन। आइलैंड की प्रोटेक्शन की बात हो रही है, अंडमान निकोबार की बात होगी, यस। चलिए, ministry of environment forest and climate change ने क्या किया है कि कुछ आइलैंड प्रोटेक्शन जोन, आईपीजेड होता है, आइलैंड प्रोटेक्शन जोन आईपीजेड, और island coastal regulation zone, zone ICRZ, देख रहे हैं, I am not talking about coastal regulation zone, ध्यान दीजिएगा, मैं बोल रहा हूं कि आइलैंड प्रोटेक्शन जोन आईपीजेड और island coastal regulation zone, island का कोस्ट की बात हो रही है, आईसीजेड नहीं, सीआरजेड नहीं, सॉरी सीआरजेड नहीं, ICRZ, island coastal regulation zone और आइलैंड प्रोटेक्शन जोन में कुछ चेंजेस किए हैं ताकि अंडमान निकोबार में गैस पावर्ड पावर प्लांट लग सके, गैस वाले। क्यों किया गया है ये? क्योंकि national coastal zone management authority NCZMA, national coastal zone management authority ने ये रिकमेंडेशन दिया था कि अगर आइलैंड कोस्टल रेगुलेशन जोन का 3 का एरिया है 200 से 500 मीटर के बीच में गैस बेस्ड पावर प्लांट लगा सकते हैं। क्यों? क्योंकि उस आइलैंड की भाई एनर्जी की रिक्वायरमेंट है, है ना, और गैस बेस्ड होगा तो पॉल्यूशन थोड़ा कम होगा, नहीं तो फॉसिल फ्यूल और डीजल चलेंगे। ये जो आइलैंड प्रोटेक्शन जोन 2011 का नोटिफिकेशन था उसके आधार पे certain coastal stretches were declared as कोस्टल रेगुलेशन जोन, समझ गए ना। आइलैंड प्रोटेक्शन जोन 2011 के नोटिफिकेशन में बोला गया कि कुछ कोस्टल एरिया जो है सी आर जेड है, कोस्टल रेगुलेशन जोन है, और वहाँ पे भी जैसे नॉर्मल कोस्टल रेगुलेशन जोन में रिस्ट्रिक्शन होते हैं ना, उसी तरह आइलैंड कोस्टल रेगुलेशन जोन में भी रिस्ट्रिक्शन लगा दिए, इंडस्ट्री ऑपरेशन ये सब नहीं होंगे, इंडस्ट्री के ऑपरेशन वगैरह। लेकिन फिर आई सी आर जेड 2019 का नोटिफिकेशन आया और उसमें बोला गया कि जो वल्नरेबल कोस्टल एरियाज हैं, स्ट्रेचेज हैं, वहाँ पे ऐसे डेवलपमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर के नहीं होंगे, खास करके अंडमान निकोबार के। अब इसी आई सी आर जेड 2019 को मॉडिफाई करना पड़ेगा, इसी आई पी जेड 2011 को मॉडिफाई करना पड़ेगा, क्योंकि अब तो अलाउ करना है, राइट। आई सी आर जेड 2019 की नोटिफिकेशन की बात करें तो वो 8 बिगर ओशनिक आइलैंड में अंडमान एंड निकोबार को डिवाइड करता है, लेकिन उसके लिए दो ग्रुप बनाता है और बोलता है कि coastal stretches and the water area up to the territorial 12 nautical mile of the country, उसको हम लोग आई सी आर जेड समझेंगे। समझ गए ना? I C R Z 2019 notification, island coastal regulation zone 2019 notification में ऐसे डेवलपमेंट वगैरह नहीं करना है, और वहाँ पे कोस्टल स्ट्रेचेज का मतलब और water area up to the territorial water limit मतलब 12 नॉटिकल माइल तक हमारे आइलैंड के क्या है, आइलैंड कोस्टल रेगुलेशन जोन है। I C R Z covers the land area from the high tide line से लेके 200 मीटर तक का ऑन द हार्ड, तो ये छोड़ दीजिए भैया। <laughs> Group 1 island, group 2 island, हमें जानना है कि grouping of 8 bigger island I C R Z island के हिसाब से क्या है। ग्रुप 1 में ऐसे आइलैंड हैं जिनका एरिया, ज्योग्राफिकल एरिया 1000 स्क्वायर किलोमीटर से ज़्यादा है। ये हमें नई क्राइटेरिया याद रखना, हमें ये आइलैंड जानना है। South Andaman, middle Andaman, north Andaman, great Nicobar, ये बड़े आइलैंड है, that means, इसलिए आप इसका नाम जानते हैं। लेकिन कुछ छोटे आइलैंड भी हैं 1000 स्क्वायर किलोमीटर से कम वाले, उनका नाम सुन लीजिए। बड़ा टांग, लिटिल अंडमान तो जानते हैं आप, हैवलॉक भी जानते हैं आप, कार निकोबार भी जानते हैं, बड़ा टांग भी यही आइलैंड है। ठीक है, कुछ नोटिफिकेशन वगैरह मॉडिफिकेशन किए गए हैं, इतना भी इंपॉर्टेंट नहीं है। Let's start blue flag beach का कॉन्सेप्ट। देखिए, मैं थोड़ा सा एक इंट्रोडक्शन दे देता हूँ कि ब्लू फ्लैग जो है एक एनुअल सर्टिफिकेशन है, इको लेवल सर्टिफिकेशन है कि आप इकोलॉजी को कितना अच्छे से रख रहे हैं वहाँ पे। ये बीच को भी दिया जा सकता है, मैरीना को भी दिया जा सकता है, सस्टेनेबल बोटिंग टूरिज्म ऑपरेटर को भी दिया जा सकता है, right. Eco label certification that a beach marina और सस्टेनेबल टूरिज्म ऑपरेटर कैन ऑब्टेन। ये इसकी शुरुआत हुई थी 1985 में फ्रांस में। शुरुआत में ये यूरोपियन एरिया के लिए था, बाद में 2001 में यूरोप के बाहर भी दिया जाने लगा। इसको कौन देता है? डेनमार्क की एक ऑर्गेनाइजेशन है, foundation for environment education. 33 parameter हैं, 4 मेजर चीज़ें हैं। वाटर क्वालिटी कैसी है, एनवायरनमेंटल मैनेजमेंट कैसा है, एनवायरनमेंटल एजुकेशन कितना है, सेफ्टी कितना है। देखिए, ये चीज़ें मेंटेन करने के लिए भी इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करने की ज़रूरत होती है, और इंडिया का जो कोस्टल रेगुलेशन जोन है वो इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने नहीं देता, तो इसलिए गवर्नमेंट ने अलग से मॉडिफाई किया कोस्टल रेगुलेशन जोन को और बोला कि कुछ कंस्ट्रक्शन हम यहाँ पे करेंगे ताकि इंफ्रास्ट्रक्चर मेंटेन हो सके ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन के लिए, है ना। तो आइलैंड का जो हो, ये बीच हो, नॉर्मल बीच हो, इनके लिए थोड़ा बहुत इंफ्रास्ट्रक्चर अलाउ करने का टेन मीटर की डिस्टेंस आपको जो है हाई टाइड लाइन से मेंटेन करनी पड़ेगी, उसके पीछे आप क्रिएट कर सकते हैं। तो ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन की जहाँ तक बात है, इंडिया में टोटल ट्वेल्व बीचेज को है, राइट। इसमें दुनिया में अगर बात करें तो सबसे ज़्यादा स्पेन के पास है। भारत में सबसे पहले किसको मिला? चंद्रभागा बीच को, जिसको कि गोल्डन बीच भी कहते हैं, उड़ीसा में उसको फर्स्ट मिला था ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन। एशिया में भी फर्स्ट था, इंडिया में भी फर्स्ट था, ठीक है, ओके। तो let's start blue flag beaches. Globally recognise international eco label blue flag, right. अभी नए दो बीचेस को मिला तो मिनिकॉय, मिनिकॉय ठुंडी बीच एक हो गया, दूसरा क्या हो गया, कदमत बीच। ये दोनों लक्षद्वीप में ही, याद रखिएगा, है ना, दोनों लक्षद्वीप में हैं। यहाँ पे मैप में जो दिखा हुआ है इसमें आप देख सकते हैं कि एक दो तीन चार पाँच, देन छः सात आठ नौ दस, दो मिसिंग आपको दिख रहे हैं। ये जो दो मिसिंग है ये यहाँ पे सिचुएटेड है, क्योंकि बारह ग्यारह बारह अभी रिसेंटली मिला है इसलिए मिनिकॉय ठुंडी और कदमत नहीं दिखा हुआ हुआ है, लेकिन मैं लिख देता हूँ मिनिकॉय ठुंडी, ग्यारह मान लीजिए इसको, बारह पे आप कदमत, है ना, और ये दोनों कहाँ पे हैं, लक्षद्वीप पे। आप समझ गए ग्यारह बारह? यस समझ गए। So total blue flag certification कितने हो गए कंट्री में? बारह हो गए। और इसमें से जो फर्स्ट था कौन सा था? उड़ीसा का गोल्डन बीच, जिसको कि चंद्रभागा बीच भी कहते हैं। वन सेकेंड, ये फर्स्ट था, क्लियर। डेनमार्क की non profit organisation foundation for environment education देती है। यही है कि सस्टेनेबिलिटी टूरिज्म सेक्टर में प्रमोट करनी है, तो ऑब्वियस है कि थोड़ा बहुत सी आर जेड में भी मॉडिफाई करना पड़ा इसके लिए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट प्रैक्टिसेस वगैरह होने चाहिए आपके। ये बीच को भी मिल सकता है, मरीना को भी मिल सकता है, सस्ट और कोई मान लीजिए कि टूरिज्म ऑपरेटर उसको भी। Eligibility criteria, environmental, educational, safety, accessibility, ये सारे होने चाहिए। मेन चार मैंने आपको बताया था। तो कंप्लायंस मेन चार कौन सा है? Environmental, education, information, water quality, environmental management, safety and services. Spain में सबसे ज़्यादा। ओके, रिलेटेड न्यूज़, एक कॉप थर्टी हुआ था अबीदिजान कन्वेंशन का। तो अबीदिजान कन्वेंशन क्या है? Formally convention for cooperation in the protection management and development of marine and coastal environment of Atlantic Ocean, Atlantic coast of the west and central and southern Africa region came into force in 1984। इसमें marine environmental coastal zone, I inland water वगैरह सब कुछ इंक्लूड होते हैं विद इन, लेकिन where west and central South African region. Mission क्या है? अबिदिजान कन्वेंशन एरिया को develop, the Abidjan, Abidjan convention area जो पूरा कन्वेंशन का एरिया हुआ, रिसोर्सेज और वेलबींग वगैरह, ठीक है ना। ये अबिदिजान है कहाँ? आइवरी कोस्ट सुना आपने, कोट डी आइवरी उसको बोलते हैं। अफ्रीका की जो कंट्री है आइवरी कोस्ट, उसकी बात कर रहा हूँ मैं, कोट डी आइवरी भी बोलते हैं, आइवरी कोस्ट यहाँ पे अबिदिजान, राइट, ओके। मैंने एक और चीज़, हाँ, ब्लू फ्लैग के अलावा एक और चीज़ बता देता हूँ। Ministry of Environment Forest and Climate Change launched eco label BEAMS, beach environment and aesthetic management services, ICZM के अंदर। ये आईसीजेडएम क्या है? इंटीग्रेटेड कोस्टल जोन मैनेजमेंट है। थोड़ी देर पहले ये नाम आया था इसका, याद है आपको? हम्म? आईसी का नहीं आया था, नेशनल कोस्टल जोन मैनेजमेंट आया था ना। अच्छा चलिए कोई बात नहीं। Integrated coastal zone management project है हमारा, उसके अंदर कॉन्सेप्ट आया किसका? बीम्स का। बीम्स क्या है? Eco label BEAMS, beach environment and aesthetic management services, beach, beach environment and aesthetic management services, BEAMS का concept integrated coastal management zone management project के अंदर है। क्या करना है? कोस्टल एरिया मरीन इकोसिस्टम को होलिस्टिकली मैनेज करना है, प्रोटेक्ट करना है। ये जो integrated coastal zone management project है क्या करता है? सस्टेनेबल मैनेजमेंट करता है कोस्टल जोन की, है ना। इसके लिए society for integrated coastal zone management है ministry of environment forest and climate change के अंदर, उसी का ये बीम्स प्रोग्राम है, beach environment and aesthetic management services. Okay, ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है। देखिए है ये तमिलनाडु की न्यूज़ कि तमिलनाडु गवर्नमेंट ने एक नोटिफिकेशन किया और मदुरई डिस्ट्रिक्ट में दो विलेजेज हैं, अरितापत्ती और मीनाक्षीपुरम, इनको बोला कि ये बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट है स्टेट में, तमिलनाडु। ये यूनेस्को वाले नहीं है, ये स्टेट गवर्नमेंट डिक्लेयर करती है। ऐसे अगर बाय द वे मैं यहाँ पे अतीरापत्ती बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट जो बनाई है तमिलनाडु ने उसकी बात करूँ तो बड़ा एक खास जगह है, क्योंकि यहाँ पे एक टैंक है, अनाई कोंडन टैंक। ये पांड्य किंगडम के दौरान सिक्सटीन सेंचुरी में बना था। यहाँ पे मेगालिथिक स्ट्रक्चर भी है, तमिल ब्राह्मी इंस्क्रिप्शन भी है, राइट। उसके अलावा जैन के प्लेसेस भी हैं। यहाँ पे रैप्टर्स, चील के डिफरेंट प्रजातियाँ हैं, laggar falcon, Shaheen falcon, Bonelli eagle, right.
और देखिए फौना की बात करें जानवर की तो pangolin, Indian pangolin, slender loris, python वगैरह हैं। ये सब तो ठीक है। नीचे है बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट बनाने के लिए क्या क्या होना चाहिए कंपोनेंट, ये नहीं देखना आपको। ये देखिए कि बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट का कॉन्सेप्ट आया कैसे है। हमारे कंट्री में जो इंडियन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट है ना, बायोडाइवर्सिटी एक्ट 2002, जो कि आगे के लेक्चर में पढ़ेंगे दो लेक्चर बाद, इसका सेक्शन 37 कहता है कि स्टेट गवर्नमेंट चाहे तो आइडेंटिफाई कर सकती है, नोटिफाई कर सकती है क्या बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट किसी स्टेट में। इनमें एक यूनिक इकोलॉजी फ्रेजाइल इकोसिस्टम होना चाहिए, टेरेस्ट्रियल, कोस्टल, इनलैंड कुछ भी हो सकता है, मरीन वाटर भी हो सकता है, लेकिन बायोडाइवर्सिटी रिच होनी चाहिए। इसके लिए स्टेट गवर्नमेंट ना लोकल कम्युनिटी का ध्यान रखती है, तो लोकल कम्युनिटी को कंसल्ट करेगी किसी एरिया को डिक्लेयर करने के पहले, क्योंकि अब उसका अलग तरीके से रूल रेगुलेशन होगा, है ना, तो लोकल कम्युनिटी पे कोई प्रेशर नहीं आना चाहिए, रिहेबिलिटेशन वगैरह भी करना चाहे तो कर सकती है। अब होता क्या इसमें, स्टेट बायोडाइवर्सिटी बोर्ड्स जो हैं, स्टेट में बायोडाइवर्सिटी एक्ट के थ्रू स्टेट बायोडाइवर्सिटी बोर्ड होते, थोड़ी देर पहले तो पढ़ा था नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी, स्टेट के लेवल पे स्टेट बायोडाइवर्सिटी बोर्ड, फिर बाद में पढ़ेंगे डिस्ट्रिक्ट लेवल पे क्या होता है। तो स्टेट बायोडाइवर्सिटी बोर्ड जो होती हैं वो चाहें तो किसी ग्राम सभा वगैरह का रिकमेंडेशन लेके, पंचायत का रिकमेंडेशन लेके, urban ward, forest protection committee, tribal council का रिकमेंडेशन लेके भी किसी रेलिवेंट कम्युनिटी का इंस्टीट्यूशन का रिकमेंडेशन लेके किसी एरिया को बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट डिक्लेयर कर सकती हैं। टोटल इंडिया में 35 बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट है। इसमें कुछ फेमस जो है, असम का मजूली हो गया, देन उनाकोटी प्लेस है, सिल सिलचरी केव्स है, अमरकंटक है, ये सब बायोडाइवर्सिटी के हेरिटेज साइट है। स्टेट गवर्नमेंट डिक्लेयर करती है, स्टेट बायोडाइवर्सिटी बोर्ड डिक्लेयर करती है बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट के थ्रू, उसके सेक्शन 37 में ऐसा है। First biodiversity biodiversity heritage site of India कहाँ की थी? ये बैंगलोर कर्नाटक में ना एक सैक्रेड ग्रोव है, ग्रोव है कहिए, नल्लूर टैमरिंड ग्रोव, तो उसको डिक्लेयर किया गया था 2007 में। किसने डिक्लेयर किया होगा? स्टेट गवर्नमेंट ने, है ना। हम्म, ठीक। सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ मिलकर स्टेट गवर्नमेंट डिसाइड कर सकती है कि उसका कैसे मैनेज करना है, कंजर्वेशन करना है। So got this biodiversity heritage site, आप समझ गए। अब आप पढ़िए जियो टूरिज्म साइट, ये स्पेशल है। Geological survey of India list करती है जियो टूरिज्म साइट, और इन्होंने लिस्ट किया है कि कि आप चाहें तो यहाँ पे जियो टूरिज्म करें कोविड के बाद नॉर्थ ईस्ट में। 12 locations in north east India, 32 approved geo tourism, या जियो टूरिज्म भी कह सकते हैं, जियो हेरिटेज साइट भी कह सकते हैं। ये देखिए यूनेस्को ने किसी भी इंडिया के प्लेस को जियो आ, ये नहीं, जियोलॉजिकल साइट रिकॉग्नाइज नहीं किया, ऐसा कुछ भी जियो हेरिटेज, जियो हेरिटेज नहीं, जियोलॉजिकल हेरिटेज मतलब रिकॉग्नाइज नहीं किया, लेकिन जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया तो कर सकता है। इसमें देखिए माजुली असम का रिवर आइलैंड, वर्ल्ड का अमंग वर्ल्ड्स लार्जेस्ट माजुली ये रिवर आइलैंड है, ब्रह्मपुत्रा पे है।
Then सांगते सारसो अरुणाचल प्रदेश में है, है ना, फेमस फॉर माधुली लेक यहाँ पे रिवर के अर्थक्वेक से बना था, मेजर अर्थक्वेक से। लोकतक लेक मणिपुर में आप जानते ही हैं, फ्रेश वाटर लेक है, north east, north east India में लार्जेस्ट है। यहाँ पे फुमड़ीज हैं जिसपे कि हिरन कूदते रहते हैं। ये फुमड़ी पे जो बायोमास जो होता है फुमड़ी, वो फुमसांग भी कहलाता है लोकली, और वहाँ पे हट्स ऑफ फिशरमैन होते बने। केबुल लमजाओ नेशनल पार्क, इसी पूरी सारी फुमड़ी को मिला दीजिए तो केबुल लमजाओ नेशनल पार्क बन जाता है। वहाँ पे कौन है? संगाई डियर, उछलता हुआ डियर, उसको आप brow antler deer, dancing deer भी कह सकते हैं। ये बहुत काफ़ी फेमस है। मामलोह केव, ये मेघालय में है, स्टेलेगमाटाइ, स्टेलेगमाइट केव्स हैं और ये होलोसीन पैलियो क्लाइमेट और पैलियो मानसून का यहाँ पे प्रूफ देते हैं। माब्लेई गॉड्स रॉक, ये मेघालय में है। ये एक बैलेंसिंग सैंडस्टोन रॉक है जो कि एक स्लैंटिंग एंगल 45 डिग्री पे अटका हुआ है। कहाँ पे? वहर्षी रिवर वैली। और कुछ भी साइट हैं जैसे कि एक देखिए स्ट्रोलेमेटो, स्ट्रोमेटोलाइट, ये सारे जियोलॉजिकल चीज़ें हैं। नागा हिल, देन रेइक तलांग मिजोरम में, सांगेत सारसो अरुणाचल में तो हो ही गया। उनाकोटी और चिम्बुराबी, उनाकोटी पहले भी डिस्कस हुआ था, ये त्रिपुरा में है। उमानंदा असम में है, राइट। थेरीघाट मेघालय में है। तो इनको एक नज़र डाल लीजिएगा कि ये लोकेशन क्या है। ग्लोबली भी देखिए यूनेस्को डिक्लेयर करता है जियोलॉजिकल पार्क, करेंटली इंडिया में एक को भी नहीं डिक्लेयर किया है। और geological survey of India geological heritage site या नेशनल जियोलॉजिकल मॉन्यूमेंट को डिक्लेयर करता है, उसके प्रोटेक्शन एंड मेंटेनेंस में काम करता है। G I, G S I, geological survey of India या फिर रिस्पेक्टिव स्टेट गवर्नमेंट उसको प्रोटेक्ट करने के लिए काम कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट एक बड़ा बच्चा, उसके बाद कुछ लिस्ट दिखाऊंगा। तो ये जियो हेरिटेज साइट की बात आ ही गई, तो draft geo heritage sites and geo relics preservation and maintenance bill, ये मिनिस्ट्री ऑफ माइंस ने पब्लिश किया था, देखिए दिसंबर 2022 में। इसमें declaration, preservation, protection and maintenance of geological heritage site करेंगे या जियो रेलिक्स से कोई नेशनल इंपॉर्टेंस की, तो स्टडी एजुकेशन वगैरह के लिए। की हाईलाइट्स हैं इसकी, ऑथोराइजिंग सेंट्रल गवर्नमेंट, तो सेंट्रल गवर्नमेंट जो है क्या करेगी, डिक्लेयर करेगी जियो हेरिटेज साइट को अगर कोई नेशनल इंपॉर्टेंस का है तो। उसके बाद एरिया जो है जियो हेरिटेज साइट के प्रोविजन के अंदर एक्वायर एरिया अगर ज़रूरत पड़ेगी तो किसी इंसान का राइट टू फेयर कॉम्पनसेशन, यही जो मैंने आपको लैंड लार एक्ट पढ़ा चुका हूँ ऑलरेडी, <laughs> Biodiversity में पढ़ाया था ना, आ गया ना, चीज़ें कनेक्ट होती ना, तो उसके थ्रू लैंड एक्वायर करेंगे और प्रोहिबिशन रेगुलेशन वगैरह करेंगे, पेनाल्टीज वगैरह होगा। जियो हेरिटेज साइट क्या है, rare unique geological geomorphic significance होता है इनका, राइट। और केव वगैरह हो सकते हैं, नेचुरल स्कल्पचर भी हो सकते हैं। जियो रेलिक्स क्या होते हैं, any relic material of geological significance like sediment, rock, mineral, meteorite, fossil, ये सारे रेलिक मटेरियल हो गए। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने भारत में 32 जियो हेरिटेज साइट डिक्लेयर किए हैं। इसमें फॉसिल पार्क्स भी हैं, जैसे शिवालिक फॉसिल पार्क हिमाचल प्रदेश में है। जियोलॉजिकल मार्वल्स हैं इसी का टाइप, जैसे लोनार लेक महाराष्ट्र में है। Rock monuments peninsular gneiss Karnataka में। जीएसआई किसके अंदर आता है, मिनिस्ट्री ऑफ माइंस के अंदर आता है, इसीलिए मिनिस्ट्री ऑफ माइंस इन्वॉल्व हो गई। इंपॉर्टेंस क्या है, अगर आपका सेलेक्ट हो गया तो यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में आप जा सकते हैं, जियोलॉजिकल साइट को ले जाके, बट हुआ नहीं है सेलेक्ट। अब यहाँ पे कुछ जो है मैं Biodiversity के कंजर्वेशन के मेजर एक साथ पढ़ाऊंगा। सबसे पहला मॉन्ट्रियक्स कन्वेंशन, तुर्की अब हो गया, पहले टर्की था। टर्की प्लेज टू इम्प्लीमेंट 1936 का Montreux convention regarding regime of the straits to limit the movement of Russian warship. ये उनका एक अलग सा कन्वेंशन है कि मेडिटेरेनियन सी और ब्लैक सी के बीच में कैसे ट्रांसपोर्ट होगा उससे रिलेटेड। तो टर्की और तुर्की according to convention has control over both the Bosphorus Strait and Dardanelles Strait. Dardanelles और बॉस्फोरस दोनों पे तुर्की का कंट्रोल है, है ना। एसेंशियल एलिमेंट है, आपको पता है ब्लैक सी को जोड़ने में। तो बॉस्फोरस डार्डेनेलिस स्ट्रेट को हम लोग टर्किश स्ट्रेट या ब्लैक सी स्ट्रेट भी कहते हैं। ये क्या करते हैं, एजियन सी को ब्लैक सी से कनेक्ट करते हैं सी ऑफ मारमारा के थ्रू। दिखाई देता हूँ। तो ये ब्लैक सी हो गया, ये रशिया चूँकि ये यूक्रेन वगैरह में यहाँ पे हंगामा चल रहा है, ये तो ले ही लिया उसने। रशिया के पास जो है सी ऑफ अजॉव है, और जो ये ग्रीस के और टर्की के बीच में वो एजियन सी है, यहाँ ब्लैक सी हो गया। एजियन सी से चलेंगे जब आप इसको क्रॉस करके तो आपको देखिए सी ऑफ मारमरा बीच वाला मिलेगा, देन डार्डेनेलिस स्ट्रेट है, बॉस्फोरस स्ट्रेट है, ये दोनों से कनेक्टेड है। तो इसी पे बात हो रही है कि डार्डेनेलिस स्ट्रेट और बॉस्फोरस स्ट्रेट दोनों जो है मॉन्ट्रियक्स कन्वेंशन के हिसाब से तुर्की चाहे तो रोक सकता है, वो कहता है हालांकि रोक नहीं पाएगा। It is only passage through which the Black Sea ports can be accessed from Mediterranean and beyond. Software intelligence marketing marking based identification of Asiatic lion Simba. <laughs> Gujarat का फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जो है वो सिम्बा यूज करेगा। एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मैकेनिज्म है फोटो आइडेंटिफिकेशन का सॉफ्टवेयर के थ्रू। ये जो पैटर्न होते हैं लायन वगैरह के उसको रिकॉग्नाइज करेगा। एशियाटिक लायन तो आपको पता ही है गुजरात में ही है पूरे दुनिया में, और वो भी जो आपका गिर फॉरेस्ट है वहीं पे है। Software with intelligence marking based identification of Asiatic lion, तो सॉफ्टवेयर का भी एब्रीविएशन में डाल दिया सिम्बा, सिम्बा लायन का नाम है ना। हैदराबाद के टेलियो लैब्स ने बनाया है। कैसे वर्क करेगा? एशियाटिक लायन जो है यूनिक विस्कर स्पॉट्स होते हैं ना, मुंह के पास जो होते हैं विस्कर्स होते हैं, उसकी स्टडी करेगा, ठीक है, टाइम के साथ। सिम्बा जो है मशीन लर्निंग करती है, आर्टिफिशियली इंटेलिजेंट है। Hornbill nest adoption programme H N A P, जो अरुणाचल प्रदेश की निशी ट्राइब है, उन्होंने हॉर्नबिल नेस्ट अडॉप्शन प्रोग्राम का डिकेड सेलिब्रेट किया। ये 2011 में कम्युनिटी ड्राइवन प्रोग्राम चला था, कंजर्वेशन प्रोग्राम। अरुणाचल प्रदेश के जो पक्के टाइगर रिजर्व, जिसको कि पाखोई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी कहते हैं, वहाँ का शुरुआत हुई थी। हॉर्नबिल जो है इंडिकेटर्स हैं हेल्थ ऑफ ए फॉरेस्ट के, मैंने आपको पहले भी इंडिकेटर स्पेसीज बता दी हैं। फाइनली हॉर्नबिल क्या करेगा, चिड़िया है तो सीड का डिस्पर्सल करेगा, तो इसको फार्मर ऑफ द फॉरेस्ट भी कहते हैं। फॉरेस्ट में तो यही चीज़ें उगा रहा है, मतलब one of one of one of, सारा वही नहीं उगा रहा है, वन ऑफ। इंडिया में 9 स्पेसीज है हॉर्नबिल की, उसमें से 4 जो है वो वेस्टर्न घाट में है, Indian grey hornbill, Malabar grey, Mother nature a living being with legal entity, Madras high court. India invoking, थक गया बोलते बोलते, दो घंटे से ऊपर हो गया। खैर आपको पता है ना, एक प्रिंसिपल होता है mother nature a living being with legal entity. ये मद्रास हाई कोर्ट ने भी बोल दिया, शुरुआत की थी उत्तराखंड ने, रियल शुरुआत न्यूजीलैंड साइड हुई थी, उसके बाद भारत के हाई कोर्ट उत्तराखंड ने बोल दिया कि गंगा यमुना को जो है हम लोग अडॉप्ट करेंगे। इस प्रिंसिपल को हम लोग पेरेंट्स पैट्रियाई जुरिस्डिक्शन कहते हैं। हाई कोर्ट ने बोला कि ये लीगल एंटिटी है, किसको बोला इन्होंने? मदर नेचर को, ठीक है। और बोला सेंट्रल गवर्नमेंट कि आप पेरेंट्स पैट्रियाई बनो, उनके पेरेंट की तरह काम करो और इनको प्रोटेक्ट करो। Parens patriae means parent of the nation, ये पेरेंट हैं तो इनको प्रोटेक्ट करो। तो कौन प्रोटेक्ट करेगा? स्टेट गवर्नमेंट की एजेंसीज वगैरह, इतना नहीं करने की जरूरत है। 2017 में देखिए उत्तराखंड की गवर्नमेंट ने गंगा यमुना को ऐसा दिया था, सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि नहीं ये सब क्या कर रहे हो। फिर 2018 में उत्तराखंड ने बोला कि जो एंटायर एनिमल किंगडम है, एवियन है, सब जो है लीगल एंटिटीज हैं, तो सारे लोग वेजिटेरियन हो जाओ। Then tree city of the world tag TCW क्या है? मुंबई एंड हैदराबाद को जो है ज्वाइंटली रिकॉग्नाइज किया गया है 2021। टीसीडब्ल्यू याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। Tree city of the world किसको मिला है? मुंबई और हैदराबाद को। सही में बहुत पेड़ है, बहुत मज़ा आता है पेड़ पर चढ़ने में, चढ़ने में तो हमेशा ही मज़ा आता है, चाहे वो पेड़ हो चाहे वो सीढ़ी हो। हम्म, टीसीडब्ल्यू है ना, क्या है TCW? Tree city of the world, Mumbai Hyderabad. TCW programme start किया था किसने? फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने। साथ ही साथ अमेरिका की एक एनजीओ भी थी, आर्बोर डे फाउंड। आर्बोर का मतलब ही ट्री होता है, आप आर्बोरियल फॉरेस्ट सुना ना, आर्बोरियल ऑर्गेनिज्म। तो direction assistant world wide recognition मिलेगी कम्युनिटी के डेडिकेशन को, और अर्बन फॉरेस्ट को, कम्युनिटी का जो अर्बन फॉरेस्ट है उसका रिकॉग्निशन मिलेगा, ठीक है, ठीक है। City was evaluated based on the five familial forestry क्या होती है? Familial forestry means caring for a tree as a family member. अपना तो खानदान संभालना ही नहीं जा रहा, पेड़ को भी फैमिली मेंबर माने। चलिए, फैमिलियल फॉरेस्ट्री का मतलब फैमिलियर फॉरेस्ट्री नहीं है, ठीक है, फैमिली के कॉन्शियसनेस का पार्ट बन जाए। इतना सिद्धांत, इतना philosophy. Land for life award 2021 familial forestry Rajasthan को दिया गया। United Nation convention to combat desertification द्वारा, जो दिल्ली में होता ना मीटिंग टू उसी में दिया। Award is conferred to provide global recognition to work which made a significant contribution for system. ठीक है, lecture complete, notes uploading, lecture uploading. Thank you so much, take care, bye, hi.